खैर आफियत से। अच्छा जी, हमारे पास नेक्स्ट, कल हमने एक स- पहला पेपर हमारा कंप्लीट हो गया था, अब हमने नेक्स्ट पेपर देखना है। तो ये टफ भी है, कल क्योंकि अलेवन स्केल का था, जूनियर क्लर्क का वो ज़रा थोड़ा सा कंपैरेटिवली आसान था, इसको मैं देख रहा था तो ये ज़रा कंपैरेटिवली टफ भी होगा, तो इसको देखते हैं। चलें जी, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास टू पुट अप, सबसे पूछेंगे तो ये मुझसे पूछ रही हैं, सबको आवाज़ क्लियर आ रही है मेरी? अच्छा, to put up with, to put up का मतलब क्या होता है? टू टॉलरेट, किसी चीज को बर्दाश्त करना, सी ऑप्शन, ठीक हो गया। To put up with, tolerate करना, बर्दाश्त करना। Which country first accepted Pakistan? तो पाकिस्तान को सबसे पहले कौन से किसने एक्सेप्ट किया था? ईरान, बी ऑप्शन, ठीक हो गया। ईरान ने है सबसे पहले पाकिस्तान को एक्सेप्ट किया था। और पाकिस्तान के अंदर, और पाकिस्तान के अंदर जो है क्या कहते हैं, पाकिस्तान ने पाकिस्तान ने अपनी जो पहली एम्बेसी थी वो भी पाकिस्तान की पहली एम्बेसी कहाँ थी? पाकिस्तान की पहली एम्बेसी जो ओपन की थी वो भी पाकिस्तान की कहाँ थी? ईरान के अंदर थी, ठीक हो गया, पाकिस्तान की। और पाकिस्तान के अंदर किसने पहली एम्बेसी जो है वो आ, क्या कहते हैं, पाकिस्तान के अंदर पहली एम्बेसी किसने ओपन की थी? वो आपका इजिप्ट है, वो आपका क्या है? इजिप्ट। नहीं, पाकिस्तान की एम्बेसी जो थी, पाकिस्तान की जो एम्बेसी थी वो कहाँ थी? वो सबसे पहले ईरान में थी। और पाकिस्तान में सबसे पहले एम्बेसी ओपन की थी, सबसे पहले पाकिस्तान में में एम्बेसी जो ओपन की थी वो इजिप्ट ने की थी, ठीक हो गया। और पाकिस्तान और यमन ने जो है यूनाइटेड नेशन को बिल्कुल सेम दिन ज्वाइन किया था। इसी हवाले से दो तीन सवाल उस दिन भी सफीर ने मुझे कहा था। दो सवाल पूछे जाते हैं, एक तो अगर पूछा जाए सबसे पहला हेड ऑफ स्टेट जिसने पाकिस्तान का विजिट किया था, तो वो आपने याद रख लेना है, वो अमीर ऑफ कुवैत था, ठीक है। अमीर कुवैत जो था, अमीर ऑफ कुवैत, वो पहला हेड ऑफ स्टेट था जिसने पाकिस्तान का विजिट किया था। अगर प्रेसिडेंट का पूछा जाए तो वो इंडोनेशिया का प्रेसिडेंट था, सुकार्नो साहब जो है वो पाकिस्तान आए थे, है, क्योंकि वो कुवैत के अंदर प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर की ऑप्शन नहीं होती, वो हेड ऑफ स्टेट उनका बादशाह होता है। तो हेड ऑफ स्टेट कुवैत का सबसे पहले पाकिस्तान आया था। और प्रेसिडेंट की बात की जाए तो वो इंडोनेशिया का आया था, उसके बाद फिर ईरान का प्रेसिडेंट भी पाकिस्तान आया था, ठीक हो गया। नहीं, रजा पहलवी सुकर्णो साहब के भी बाद आया था, ये मैंने करवाया हुआ, बिल्कुल आया था, उसके बाद ही आया था। During the lecture the teacher stood dash on the dais, ठीक है, डाइस के ऊपर, तो यहाँ प्रेपोजिशन जो आएगा वो क्या आएगा? ऑन आएगा।
अमीर ऑफ कुवैत पहले आए थे। अच्छा जी, the synonym of paltry, paltry का मतलब होता है बिल्कुल जिसकी वैल्यू इन सिग्निफिकेंट, जिसकी वैल्यू बहुत कम हो। ठीक हो गया। किसका नाम? सुकर्णो साहब, मैंने बताया तो है, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट। उनका नाम नहीं पता अमीर ऑफ कुवैत का, देख लो, देख लो उसको जो भी होगा, कभी नाम पूछा तो नहीं गया, अमीर ऑफ कुवैत ही है, अगर पूछा है तो देख लो कौन से थे अमीर ऑफ कुवैत जो पाकिस्तान उन्होंने विजिट किया था। अच्छा जी, नहीं पता यार, अभी पढ़ने दो यार, जो चीज़ हम काम कर रहे हैं वो कर लो ना, बीच में ये सवाल हैं करने वाले, इलेक्शन ऑफिसर का जो वो कब होगा, फलाना कब होगा। विजडम ऑफ और सगेसिटी, ठीक हो गया। विजडम ऑफ, विजडम और सगेसिटी का अपना क्या है, विजडम और ये सगेसिटी उससे नेक्स्ट लेवल है, ठीक है। इसी तरह इसका अगर हम देखें तो इसका बनेगा सी ऑप्शन, सर्च। सर्च होती है एक चीज को तलाश करना, क्वेस्ट होता है बहुत जोश जज्बे से, मतलब सर्च का नेक्स्ट लेवल क्या है, क्वेस्ट। विजडम, विजडम का नेक्स्ट लेवल क्या होगा, ठीक हो गया, सगेसिटी। सर्च का नेक्स्ट लेवल क्या है, क्वेस्ट। तो इस तरह से इसका पेयर जो है उसके साथ बनेगा, तो C option. Passive voice of the people elected him mayor, ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, he was elected. Elected second form है तो सेकंड फॉर्म किसमें कन्वर्ट, कन्वर्ट हो जाएगी, वाज वर और थर्ड फॉर्म में, तो he was elected mayor by the people. B option इसकी हमारे पास करेक्ट हो जाएगी, ठीक हो गया। बी ऑप्शन हमारे पास क्या हो जाएगी जी, इसकी करेक्ट हो जाएगी। अंजुमन हमायत इस्लाम, अंजुमन हमायत इस्लाम जो है आपकी, ये लाहौर के अंदर 1884 के अंदर बनी थी अंजुमन हमायत इस्लाम, ठीक है। सितंबर, सितंबर एग्जैक्ट अगर डेट भी इसकी लिखनी है तो 24 अक्टूबर 1884 के अंदर अंजुमन हमायत इस्लाम बनी थी। इसका जो आईडी, आइडिया दिया था मुंशी चिराग दीन साहब थे, मुंशी चिराग दीन साहब ने इसका आइडिया दिया था। और इसके जो पहले प्रेसिडेंट थे, इसके जो पहले प्रेसिडेंट सदर थे, उनका नाम था काजी हमीदुद्दीन, ठीक है। अगर इसके सदर का नाम पूछ लिया जाए, फाउंडर का नाम पूछ लिया जाए तो आप कहोगे काजी हमीदुद्दीन। और अगर इसका आइडिया किसने दिया था तो वो मुंशी, वो मुंशी थे, कौन से मुंशी थे, मुंशी चिराग दीन साहब, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है। डॉक्टर अब्दुल सलाम को 1979 के अंदर, ठीक है, नोबेल प्राइज मिला था। कौन सी कैटेगरी के अंदर मिला था, फिजिक्स के अंदर मिला था। और उनका टॉपिक उनका क्या था, न्यूक्लियर, जो वीक और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्सेस थी उनके हवाले से इनको नोबेल पीस नोबेल प्राइज मिला था फिजिक्स के अंदर 1979 के अंदर। डॉक्टर अब्दुल सलाम को वाहिद पाकिस्तानी हैं जो फर्स्ट पाकिस्तानी है जिनको ये अवार्ड मिला था नोबेल प्राइज का फिजिक्स के अंदर। ठीक हो गया। The old woman lived alone with no one to look after her, D option, no one, ठीक है, नो वन और हर, एंड में शी भी नहीं आएगा, हर आएगा, ठीक है, किसी के साथ भी नहीं रहती जो कि उसकी देखभाल कर सके, नो वन और हर आएगा, डी ऑप्शन। अच्छा, ये पूरी लाइन इंटरनेशनल एग्रीमेंट ये क्या क्या कह रहा है, वो कहना ये चाह रहा है कि एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुआ है, मतलब कोई भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट होता है स्टेट्स के दरमियान रिटन फॉर्म के अंदर, और तो उसको एक इंटरनेशनल लॉ के जरिए गवर्न किया जाता है। तो ये कौन सी ट्रीटी के अंदर लिखा है, तो V C L T, Vienna convention of the law of treaty, V C L T, ठीक है। कोई भी गवर्नमेंट्स के दरमियान जब भी कोई मुआहिदा होता है उसको कौन सी ट्रीटी के तहत वो मुआहिदा होता है या इंटरनेशनल लॉ उसको गवर्न करता है, वो है Vienna convention on law of treaty, ठीक है, वी सी एल टी। 1969 के अंदर ये होता है आपका, ये ट्रीटी होती है। और ये इफेक्टिव कब से है, ये आपकी जनवरी 1980, कब है 1969 में, और इफेक्टिव कब से है 1980 से, ठीक है। अगर एग्जैक्ट डेट याद रखनी है तो 27 जनवरी 1980 से ये ट्रीटी जो है इफेक्टिव है। इसका मकसद क्या है, ये ट्रीटी ये देखती है, ठीक हो गया, ये ट्रीटी क्या देखती है, ये ट्रीटी ये देखती है कि दो कोई भी मुल्क हैं उनके दरमियान कोई भी मुआहदे हो रहे हैं, ठीक है, ये लिखा हुआ है agreement concluded between states written form के अंदर, तो वो ये ट्रीटी देखती है जो कि 1980 के अंदर इफेक्टिव हुई थी। 1969 में ये ट्रीटी हुई थी और ये इफेक्टिव कब हुई है, 1980, 1980 के अंदर इफेक्टिव हुई है। Baba Farid belongs to which Sufi order? जो मेन इंपॉर्टेंट सूफी ऑर्डर है ना वो है चार, चारों लिखे हुए हैं, सोहरवर्दिया, चिश्तिया, नक्शबंदिया और नक्शबंदी और कादरिया, ठीक हो गया। बाबा फरीद जो हैं वो चिश्तिया से थे, ठीक है। यहाँ मैं जल्दी जल्दी आपको दो तीन चीजें बता दूं। अच्छा, बाबा फरीद के हवाले से ये है बाबा फरीद गंज शकर। बाबा फरीद गंज शकर कौन से, इनका मजार कहाँ है, पाक पतन के अंदर। एक है ख्वाजा गुलाम फरीद, वो सराइकी पोएट हैं, वो कहाँ है, वो जो वो मिठन कोट के अंदर है। वो कहाँ है, वो क्या है, मिठन कोट के अंदर हैं। मेरी आवाज कट रही है, क्लियर है, आपकी साइड से इशू होगा, ठीक हो गया। बाबा फरीद जो है उनका मजार कहाँ है, पाक पतन के अंदर। और बाबा गुला, जो ख्वाजा गुलाम फरीद हैं वो मिठन कोट, ठीक हो गया, वो क्या है, मिठन कोट। तो ये आपने इसको याद रख लेना है। उसके बाद ये जो चार ऑर्डर हैं उसमें बाबा फरीद जो है, बाबा फरीद वो कहाँ से उनका ताल्लुक है, चिश्तिया ऑर्डर से। अब ये जो चिश्तिया ऑर्डर है इन सब के ना, ये चार ऑर्डर हैं, इन चारों ऑर्डर के मैं आपको फाउंडर लिखवा देता हूँ और इनके हवाले से जो जो सवाल है मैं जल्दी जल्दी बताऊंगा, आप लोगों ने अपनी स्पीड से लिखना है, मिस हो गया तो आपकी मर्जी, मैं एक दफा बताऊंगा। चिश्तिया जो ऑर्डर है इसके जो फाउंडर हैं उनका नाम है मोइनुद्दीन, ख्वाजा मोइनुद्दीन।
चिश्ती, क्या नाम है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, अजमेर शरीफ वाले, जिनको हम ख्वाजा गरीब नवाज भी कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? जिसको हम ख्वाजा गरीब नवाज जो है वो भी कहते हैं, ख्वाजा गरीब नवाज भी हम कहते हैं उनको, और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भी कहते हैं, वो चिश्ती ऑर्डर के फाउंडर हैं। उसके बाद आ गया कादरिया, कादरिया के हैं शेख अब्दुल कादिर, ठीक है, चिश्ती और कादरिया, कादरिया शेख अब्दुल कादिर। उसके बाद नक्शबंदी, नक्शबंदी है ख्वाजा बहाउद्दीन, ठीक है, ख्वाजा बहाउ, बहाउद्दीन बात कर रहा हूं, ठीक है, बहाउद्दीन, बहाउद्दीन जिक्रिया नहीं, ख्वाजा बहाउद्दीन, ये और हैं, ख्वाजा बहाउद्दीन, ये बहाउद्दीन जिक्रिया नहीं है, अगेन बता रहा हूं, ख्वाजा बहाउद्दीन है नक्शबंदी के फाउंडर। उसके बाद शहाबुद्दीन जो है वो सोहरवर्दिया के फाउंडर हैं। सोहरवर्दिया के फाउंडर कौन है? सोहरवर्दिया के फाउंडर हैं ख्वाजा शहाबुद्दीन, ठीक हो गया। जो बहाउद्दीन जिक्रिया हैं, एक है बहाउद्दीन नक्श नक्शबंदी, एक है बहाउद्दीन जकरिया। जो बहाउद्दीन नक्शबंदी हैं वो नक्शबंदी के फाउंडर हैं। एक है बहाउद्दीन जिक्रिया जिनके नाम से मुल्तान में यूनिवर्सिटी भी है, मुल्तान में उनका मज़ार भी है। उनका ताल्लुक कौन से सूफी ऑर्डर से है? सोहरवर्दिया। मुल्तान वाले बाबा क्या कहते हैं बहाउद्दीन जिक्रिया, उनका ताल्लुक किन से है? सोहरवर्दिया से। बाबा फरीद गंज शकर का ताल्लुक किन से है? चिश्तिया से। और हमारे पास जो दाता हजवेरी हैं लाहौर वाले, उनका ताल्लुक कौन से सूफी ऑर्डर से है? इन चारों सूफी ऑर्डर से नहीं है, वो हमारे जुनेद बगदादी, एक बगदाद से हमारे सूफी हैं, उनसे ऑर्डर से है जुनेदिया। अगर कभी आप लोगों से गलती से सवाल पूछ लिया जाए, ठीक हो गया। सुल्तान बाहू कहाँ से आ गए यार यहाँ? नहीं, नक्शबंदी जो है ख्वाजा बहाउद्दीन, ठीक हो गया, ख्वाजा बहाउद्दीन। अच्छा, stoke is to cook, stoke is to cook. अब जब आप कुक करते हो, ठीक है, कुक करते हो तो एनर्जी जो निकलती है उसको हम स्टोक कहते हैं। तो सन से जो एनर्जी निकलती है वो आपकी हीट होती है। तो इसका हमारे पास क्या बनता है? ए ऑप्शन। इसका हमारे पास क्या बनता है जी? ए ऑप्शन हमारे पास इसका बनता है। अच्छा जी, कैट इज टू किटन, इसमें क्या है? कैट और उसका जो छोटा बच्चा होता है, जानवर उसका छोटा बच्चा। डक का डकलिंग होता है, ये भी नहीं होगा, ठीक हो गया। और डेयर का हमारे पास फॉन होता है, वो भी नहीं होगा। बेयर का कब होता है, वो भी नहीं होगा। काउ का काफ होता है, ठीक है, छोटा बच्चा, बी ऑप्शन, ठीक हो गया। काउ का काफ होता है, डक का डकलिंग होता है, और बेयर का जो है वो कब होता है, डेयर का फॉन होता है। तो हमारे पास काउ का जो छोटा बच्चा उसे हम काफ कहते हैं, ठीक है, काफ। तो बी ऑप्शन हमारे पास करेक्ट हो जाएगी। आफ्टर और बिफोर, सक्सेसर और प्रीडिसेसर, ठीक हो गया।
पहले वाला और बाद वाला। सक्सेसर क्या होता है? आने वाला। प्रीडिसेसर होता है जो गुजर गया होता है, ठीक है, प्रीडिसेसर जो पिछला और सक्सेसर होता है आने वाला। तो इसका करेक्ट क्या बनेगा? डी ऑप्शन हमारे पास इसकी बन जाएगी। He dash the bank when the police caught him. Caught him second form आ रही है तो he was stealing, he was stealing, he was stealing the bank when the police caught him. Was stealing और सेकंड फॉर्म, ठीक है। ही वॉज, वो बैंक, वो क्या कर रहा था? बैंक को, बैंक से चुरा रहा था जब पुलिस ने उसे पकड़ा, ठीक है। सेकंड फॉर्म और वाज स्टीलिंग, ये मैंने एक्शन बिफोर एक्शन ये मैंने आप लोगों को करवाया हुआ है। Who is trying to defend you, ठीक हो गया। हेयर हु इज, हु क्या है? ये है तो प्रोनाउन, कौन सा प्रोनाउन है? हु, हु इज कौन, ठीक है। तो कौन सवाल पूछा जा रहा है तो आपको देखने से पता लग जाएगा इंटेरोगेटिव प्रोनाउन, ठीक हो गया। सी ऑप्शन इंटेरोगेटिव प्रोनाउन है, सी ऑप्शन। अच्छा जी, which has the same relationship, umbrella, rain आएगी तो आपको कौन बचाएगी? अम्ब्रेला। बीमारी आएगी तो आपको कौन बचाएगी? वैक्सीन, ठीक हो गया। सिंपल है, बड़ा कोई मुश्किल नहीं है, ठीक हो गया। तो सी ऑप्शन, ये इस तरह रेन से कौन बचाएगी? अम्ब्रेला, डिजीज से, बीमारी से vaccine. The famous book the daughter of east, daughter of east किसने लिखी थी जी? बेनजीर भुट्टो साहिबा ने, सी ऑप्शन। के के अजीज की किताब करवाई हुई है आप लोगों को, मर्डर ऑफ हिस्ट्री, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल पूछा जाता है, के के अजीज की किताब, ठीक है, मर्डर ऑफ हिस्ट्री। आयशा जलाल की किताब, आयशा जलाल की किताब the sole spokes the sole spokesman of the sole spokesman, ये क्या है? ये कायदे आजम के, कायदे आजम की बायोपिक है, बायोपिक कह रहा हूँ, बायोग्राफी है, ठीक है, द सोल स्पोक्समैन। उसके अलावा द स्ट्रगल फॉर पाकिस्तान, ठीक है, the struggle for, struggle for है, the battle for, the struggle for of Pakistan, ये भी आयशा जलाल की है, ठीक हो गया। देख लेना स्ट्रगल है या बैटल है। बैटल ऑफ पाकिस्तान तो मेरे ख्याल में अहमद नवाज की है, अहमद नवाज की, अहमद नवाज कह रहा हूँ, sorry, Shuja Nawaz, the battle of Pakistan वो शुजा नवाज की है। द स्ट्रगल फॉर पाकिस्तान जो है वो आयशा जलाल की है, ठीक हो गया। ये स्ट्रगल ऑफ पाकिस्तान के दो राइटर हैं, ठीक है, स्ट्रगल ऑफ पाकिस्तान के दो राइटर हैं, मतलब दो, एक ही नाम से दो किताबें हैं। आयशा जलाल इसके डिफरेंट है, एक और स्ट्रगल ऑफ पाकिस्तान है उसके एक और राइटर हैं, वो मुझे देख के आप लोग खुद बता देना, ठीक हो गया। एक आयशा जलाल ने लिखी है स्ट्रगल ऑफ पाकिस्तान और एक मेरे ख्याल में इसके और राइटर हैं, मेरे जहन से निकला, अगर सामने हो नाम तो मैं उसका उनको बता दूंगा, लेकिन एग्जैक्ट नाम मेरे जहन से लिखा हुआ है, तो गूगल करके मुझे बता दो स्ट्रगल ऑफ पाकिस्तान। अच्छा जी, एंटोनिम ऑफ इग्रीगियस, अच्छा इसका मतलब होता है हॉरिफाइंग, बहुत खौफनाक, हद से ज्यादा खौफनाक। लेकिन लेकिन पुराना इसका एक और मतलब भी है कि बहुत कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज, तो इसका जो एंटोनिम होगा वो होगा ऑर्डिनरी, ए ऑप्शन। इसका एंटोनिम क्या होगा हमारे पास? ऑर्डिनरी। वैसे इसका क्या मतलब होता है? हॉरिफिक, बहुत ज्यादा जो है खत, मतलब जिसे कहते हैं ना कि भद्दा, उस तरह से उस सेंस में आता है। लेकिन इसका एक और मतलब भी होता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, ठीक हो गया। तो उसमें हम इसका एंटोनिम देंगे ऑर्डिनरी। अच्छा, किसी ने कोशिश नहीं की स्ट्रगल फॉर पाकिस्तान को एक टाइम एक मिनट के लिए गूगल करके बता दें कि उसका दूसरा जो है वो राइटर कौन था, किसी ने कोशिश नहीं की, सुम्मुम बुकमुम। अच्छा जी, एक्विट का मतलब क्या होता है? एक्विट का मतलब होता है किसी को बरी कर देना, इन चेन, चेन के अंदर किसी को बांध के रखना। और कंज्यूमेट, कंज्यूमेट का मतलब होता है किसी चीज को जल्दी फिनिश करना, खत्म करना, ठीक है। कंज्यूमेट फिनिश करना, खत्म करना, तो कंज्यूमेट। ये बड़ा PPSC का फेमस सवाल है, टू बरी द हैचेट, ठीक है, to make the, to make the peace, to make the peace. अच्छा जी, आई एच कुरैशी, ठीक हो गया, आई एच कुरैशी। चलो नहीं मिला ना, मुझे पता था मुझे ही देखना पड़ेगा। आई एच कुरैशी PPSC का बड़ा फेमस सवाल है, मैंने करवाया भी हुआ है। और बात है किसी को मिला नहीं है, ठीक है, इब्राहिम पता नहीं क्या इस तरह से, आई एच कुरैशी उसका नाम है। Which province of Pakistan is called Babul Islam, तो सबको पता ही है, मोहम्मद बिन कासिम साहब आए थे 712 के अंदर, सिंध के अंदर, ठीक है, बीबल बाबुल इस्लाम, और राजा दाहिर को हराया था। और उसके बाद मोहम्मद बिन कासिम का ओरिजिनल नाम भी पूछा जाता है, ठीक है, इश्तियाक हुसैन कुरैशी, कुरैशी बिल्कुल, आई एच कुरैशी, इश्तियाक हुसैन कुरैशी, उनकी भी ये किताब है स्ट्रगल फॉर पाकिस्तान, PPSC में ये पूछी जाती है इश्तियाक हुसैन कुरैशी। तो मोहम्मद बिन कासिम का असल नाम क्या है? इमादुद्दीन, ठीक है, तो ये सवाल पूछा जाता है, इसको आप लोगों ने देख लेना है। उसके बाद हाँ, अल्लाह भला करे आपका। उसके बाद बस यही राजा दाहिर को हराया था। राजा दाहिर का जो है वालिद का उसका नाम, उस एक किताब ही लिखी चच नामा, ठीक है, राजा चच, उसके वालिद का जो नाम था उसका नाम चच था। तो ये तीन चार सवाल हैं इसके हवाले से भी पूछे जाते हैं, तो ये आपको पता ही है। ये सवाल कब करवाया मैंने? अभी पिछले दिनों मैंने आप लोगों को ये करवाया ना, Current Affairs जब डिस्कस कर रहे थे, जब मैंने आपको बताया था first US ambassador from Saudi Arabia female Reema बिनते बंदर, तब मैंने ये बताया था ईमान खतीब यासीन, ठीक हो गया। मैंने आपको बताया था कि ये सवाल 2023 में पूछा गया आप लोगों से, ईमान खतीब यासीन, बी ऑप्शन, ठीक हो गया।
तो याद रखना है। Military courts in Pakistan are established in 21, Pakistan में अभी तक 26 तरमीम हो चुकी हैं आ, पाकिस्तान के आईने पाकिस्तान 1973 में, ठीक है, दो सौ अस्सी अस्सी आर्टिकल है इसमें और 26 तरमीम हुई हैं। तो 26वीं तरमीम है वो सेनेट से पास नहीं हुई थी, कौमी असम्बली से पास हो गई थी, लेकिन हम 26 तरमीम ही देखते हैं। तो 21वीं तरमीम के अंदर क्या हुआ था? 21वीं तरमीम आई थी 2015 के अंदर। 2015 में क्या हुआ था? मिलिट्री 2015 में आपको पता है, 2000 2015 से पहले अगर हम देखें तो 2014 के अंदर क्या हुआ था? 2014 के अंदर पाकिस्तान में एपीएस में अटैक हुआ था। उसके बाद 2015 में मिलिट्री तरमीम, एक आईनी तरमीम आई और मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई दो साल के लिए, ठीक हो गया। तो ये क्या हुआ? 2017 से 19 कहां से आ गया? 2015 से 2017 तक दो साल के लिए 21वीं तरमीम के तहत दो साल के लिए मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई। 2015 में यह तरमीम हुई। फिर 2015 के बाद फिर 21वीं के बाद एक 22वीं तरमीम हुई, 22वीं तरमीम इलेक्शन कमीशन के रिलेटेड थी। फिर 23वीं तरमीम हुई, 23वीं तरमीम हुई 2017 में। फिर 2017 से लेकर 2019 तक दो साल के लिए फिर मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई। 21वीं तरमीम मिलिट्री तरमीम मिलिट्री कोर्ट्स के रिलेटेड थी और 23वीं तरमीम, दो तरमीम किसके रिलेटेड थी? मिलिट्री कोर्ट्स। दोनों में दो दो साल के लिए मिलिट्री मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई थी। 21वीं तरमीम तरमीम आई 2015 में और 23वीं तरमीम आई 2017 में। 2017 से लेकर 2019 तक फिर दो साल के लिए मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई थी। तो ये दोनों तरमीम आप लोगों ने याद रखनी है। 25वीं तरमीम बड़ी इंपॉर्टेंट है, 2018 मई में आई थी, उसके हवाले से आप लोगों को पता होना चाहिए। अगर नहीं पता तो आप लोग नहीं, रिकॉर्डिंग नहीं प्रोवाइड होगी, आप लोग लेक्चर जिसका हो गया हो गया, नहीं हुआ ना सही, ठीक हो गया। आप लोगों का क्योंकि रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आ रहा तो ना मैं आप लोगों के साथ टेस्ट, आप लोगों को टेस्ट मिलेंगे ना आपको रिकॉर्डिंग मिलेंगे, कोई इशू नहीं है। सुकून से आओ, लेक्चर जिसने लेना है ले, नहीं लेना अल्लाह हाफिज। 2025 2018 के अंदर 25वीं तरमीम आई थी और वो फाटा मर्जर हुआ था, ठीक है, फेडरली एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइबल एरियाज, ठीक हो गया। वही साहब आप कल भी नहीं थे, आपका कसूर यही है, एक दिन आना एक दिन नहीं आना, तो यही आपका कसूर है। मेरे घर इस टाइम पे, मैंने मेरे घर में इस टाइम पे सारे मेहमान आए हुए हैं, सारे बाहर गए हुए हैं, मैं इधर बैठा आप लोगों को लेक्चर दे रहा हूँ कि आप लोगों को मैं साढ़े नौ बजे, नौ सवा नौ बजे ज्वाइन कर लूँगा, आप लोग जाओ, ठीक है। और आप लोगों की सीरियसनेस का ये हाल होता है कि आधे लोग आते ही नहीं। कैटी कैटी बंद कैटी बंदर जो है ये पोर्ट है, ये कैटी बंदर क्या है? ये पोर्ट है, ठीक है। कैटी बंदर जो है, ठीक है, कैटी बंदर जो है ये पोर्ट है, ये आपका कहाँ है? सिंध के अंदर। कैटी बंदर पोर्ट जो है ये आपका कहाँ है जी? ये सिंध के अंदर है, ठट्ठा के अंदर, ठीक है। जिला कौन सा है? ठट्ठा, ठट्ठा जिला के अंदर है। तो हमारे पास इसकी क्या ऑप्शन आपकी बन जाएगी? ये आपकी बन जाएगी बी ऑप्शन, ठीक है। उसके अलावा आपका जैसे और एक पोर्ट है, मैंने उस दिन आपको बताया था, क्या नाम था उसका, मैंने एक और बलोचिस्तान का आपको बताया था ग्वादर के साथ, जहां मैंने आपको बताया था कि वो शिपिंग, शिपों को जो बहरी जहाज है उनको तोड़ा जाता है, वो सेकंड सबसे बड़ा है वो मैंने, हाँ, पसनी, हाँ पसनी और मारा, ये आपके बलोचिस्तान में है, ये भी पोर्ट्स हैं। एक दफा गूगल कर लेना इस लेक्चर के बाद, different ports in Sindh, ports in Balochistan, तो उनको लिख लेना बलोचिस्तान में कौन कौन से पोर्ट हैं और सिंध में क्या है। ये पिछले दो साल के अंदर PPSC बहुत पूछ रहा है, और मारा का पूछा हुआ है, पसनी का पूछा पूछा हुआ है, गडानी पोर्ट पूछा हुआ है, ठीक है, ये सारे पोर्ट पूछे हुए हैं, इनको देख लेना। Malala Yousafzai youngest Nobel peace prize winner, 2014 में पीस प्राइज मिला इनको, 17 साल की उम्र में मिला। इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की फिलॉसफी के अंदर, इकोनॉमिक्स के अंदर, पॉलिटिक्स के अंदर, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से। ठीक हो गया, इसको देख लो यार, देख लेना इसको। ठीक हो गया। पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा जो पोर्ट है, पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा पोर्ट है वो कराची पोर्ट है। ठीक हो गया, वो क्या है, कराची पोर्ट है। तो मलाला यूसुफजई जो है, मलाला यूसुफजई, उसने ग्रेजुएशन किस में की है, ए, क्या कहते हैं, अल्लाह भला करे आपका, फिलॉसफी, पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स के अंदर 2020 के अंदर इन्होंने ऑक्सफोर्ड से जो है मलाला यूसुफजई, स्वात से ताल्लुक है, स्वात के अंदर एक गांव है मिंगोरा, ठीक है, मिंगोरा, मिंगोरा, वहां से इनका ताल्लुक है। ये भी मिंगोरा का सवाल भी PPSC ने पूछा था, ठीक है, मिंगोरा। अच्छा जी, when Muslim League joined the interim, 2012 में अटैक हुआ था, नहीं यार 2012 में नहीं हुआ, उससे पहला हुआ था, देख लो इसको भी देख लेना। When Muslim League joined the interim government 1946 के अंदर मुस्लिम लीग ने इंटर्म गवर्नमेंट ज्वाइन की थी, और इसका सवाल पूछा जाता है कि मुस्लिम लीग के को कितने कैबिनेट के मेंबर्स बने थे, तो पांच मेंबर्स बने थे मुस्लिम लीग के, जिसमें लियाकत अली खान साहब भी थे जो कि उस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर बने थे, जिसका PPSC सवाल पूछता है, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्टर 1946 में फाइनेंस मिनिस्टर बने थे, तो बी ऑप्शन इसकी हमारे पास करेक्ट हो जाएगी। टेक अप का मतलब क्या है जी, स्टार्ट करना, B option. Largest cluster of population कहाँ है जी, साउथ एशिया के अंदर, पाकिस्तान साउथ एशिया में, इंडिया साउथ एशिया में, बांग्लादेश साउथ एशिया में है, तो ये साउथ एशिया के अंदर आपकी सबसे ज्यादा लार्जेस्ट पॉपुलेशन है। बड़ा आसान सवाल है, ये भी आसान सवाल है, ठीक हो गया। D option, Gomal river, Zhob river, Dasht river, ये सारे रिवर जो है बलोचिस्तान के अंदर हैं, तो डी ऑप्शन। अच्छा जी, डायार्की सिस्टम, डायार्की सिस्टम 1919 के अंदर, 1919 का जो इंडियन एक्ट आया था उसका नाम क्या था 1919 का, मोंटेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए थे 1919 के अंदर, मोंटेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स 1919 के अंदर, तो उसके अंदर डायार्की का सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया था। सफीर, यकीन मानो यकीन मानो अगर मैं कभी फिजिकल क्लासेस देता होता ना, मैं इसलिए नहीं देता, इस उम्र में मुझसे जो है ना तुमने सुननी तो थी लेकिन खानी भी थी तुमने मुझसे। रॉलेट एक्ट और मोंटेग चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स, इन दोनों में फर्क अगर नहीं पता तुम्हें फिर तुमने क्या पढ़ा है? रॉलेट एक्ट डिफरेंट है, मोंटेग चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स डिफरेंट है। मोंटेग चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स जो है उनको, उसको 1919 का इंडियन काउंसिल एक्ट कहते हैं। रॉलेट एक्ट डिफरेंट है, आया वो भी 1919 में था, ये दोनों ही डिफरेंट है। नोट्स उठाओ और दोबारा पढ़ो इसको। इसलिए कहता हूं, इसलिए कहता हूं कि तुम सिर्फ जल्दबाजी करते हो। एक एक चीज तुम्हें पता है, पिछले 2-3 साल से इस टाइम जितने स्टूडेंट है सबसे बेस्ट तैयारी तुम्हारी है। सिर्फ इशू क्या है, हर चीज में जल्दबाजी करनी, चीजों को मिक्स करना। ठीक हो गया। डायार्की जो है, डायार्की 1919 में आई, लेकिन ये इंप्लीमेंट हुई 1921 में। ये PPSC का सवाल है कि 1900 डायार्की को इंप्लीमेंट कब किया गया था, तो 1921 के अंदर इंप्लीमेंट किया गया था। और पूछा जाता है खत्म कब किया गया था, 1937 में इसको खत्म किया गया था। ठीक है, 1937 में इसको खत्म किया गया था। और डायार्की सिर्फ प्रोविंसेस में, प्रोविंसेस के अंदर इसको इंप्लीमेंट किया गया था। डायार्की का क्या मतलब है, डुअल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। ठीक है, ये सारे सवाल हमने कर लिए, लेकिन ए ऑप्शन करेक्ट है। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इसको इंप्लीमेंट किया था, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। डायार्की है क्या? डायार्की है डुअल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। मतलब इसमें सिंपल शब्दों में अगर आप लोगों को समझाऊं तो डायार्की के अंदर, डायार्की के अंदर जो आपके ए, जो डिपार्टमेंट्स थे उनको बांट दिया गया था कि जो ऊपर ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो कुछ डिपार्टमेंट्स को देखेगी और कुछ डिपार्टमेंट्स जो है वो नीचे की जो, जो लोकल गवर्नमेंट है वो देखेगी। सिंपल वर्ड्स में आपको बस इतना समझा देता हूं, डायार्की डुअल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है। साइक्लोन, साइक्लोन क्या है? तीन चीजें होती हैं, एक चीज याद रख लो, जब भी आपकी विंड है, ये मैंने करवाया हुआ है, दो चीजें लिख लेना, 119 किलोमीटर पर आवर और दूसरा लिख लेना 74 माइल पर आवर। दो चीजें लिख लो, कौन सी? 119 किलोमीटर पर आवर और दूसरा लिख लो 74 माइल पर आवर। ये दोनों सवाल पूछे जा सकते हैं, 119 या 74 माइल पर आवर। जब भी आपकी हवा विंड इस स्पीड से ज्यादा चलती है तो फिर क्या होता है, फिर या आपका साइक्लोन आता है, या आपका ह्यूरिकेन आता है, या आपका क्या आता है, तीसरा क्या होता है, एक आपका ह्यूरिकेन होता है, एक आपका साइक्लोन होता है, और अल्लाह भला करे एक ह्यूरिकेन होता है, एक आपका साइक्लोन होता है, और तीसरा अल्लाह भला करे आपका क्या होता है, उसको क्या कहते हैं, टाइफून। टाइफून, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, टाइफून। तो ये तीनों डिफरेंट और ये तीनों सेम ही हैं, टाइफून, ह्यूरिकेन और साइक्लोन, सिर्फ लोकेशन का फर्क है। ठीक हो गया, सिर्फ लोकेशन का फर्क है। ह्यूरिकेन जो है ये जो नॉर्थ अटलांटिक ओशन है, पैसिफिक ओशन है, ठीक हो गया। टोर्नेडो डिफरेंट है, वो भी हवा ही होती है लेकिन वो डिफरेंट है।
टोर्नेडो भी इन्हीं को कहते हैं, लेकिन वो इसमें आ जाता है, लेकिन मेन जो है वो तीन है ये आपके, वो भी इसी में ही आ जाता है टोर्नेडो। लेकिन आपका ह्यूरिकेन, टाइफून और साइक्लोन। अब पाकिस्तान हो गया, पाकिस्तान, इंडिया, इस इलाकों में जब भी तेज हवा चलती है, समंदरों में जो तूफान आते हैं, हम क्या कहते हैं उसको? साइक्लोन कहते हैं। मैंने ये आप लोगों को करवाया हुआ है, पहले रिटर्न फॉर्म में करवाया हुआ है, यूट्यूब पे भी ये ओपनली अपलोड है, Current Affairs में भी करवाया हुआ है कि साउथ पैसिफिक ओशन में और इंडियन ओशन में जब भी हवा तेज चलती है तो उसमें जो साइक्लोन होता है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं, उसको हम साइक्लोन कहते हैं जब हवा तेज होती है। अगर आपके पास पैसिफिक ओशन में चले जाएं तो वो टाइफून होता है। अगर नॉर्थ अटलांटिक ओशन में चले जाएं, पैसिफिक में नॉर्थ ईस्ट वाली साइड पे चले जाएं तो ह्यूरिकेन होता है। इसको गूगल करना, इसको लिखना, इसके बारे में सर्च, मैं आपको एक आर्टिकल भी भेजूंगा, ठीक है, मैं आपको एक आर्टिकल भेज दूंगा अल जजीरा का, उसके ऊपर ये डिटेल में लिखा हुआ है, तो वहां से भी इसको पढ़ लेना, ठीक हो गया। तो ये साइक्लोन बेसिकली क्या होता है? लार्ज सिस्टम ऑफ विंड। तो मैंने बता दिया ये तीन टाइप के साइक्लोन हो गया आपका। उसके बाद साइक्लोन के अंदर अल्लाह भला करे ये आपका टाइफून हो गया और ह्यूरिकेन हो गया और साइक्लोन। ये तीनों डिफरेंट ओशंस के ऊपर डिपेंड करते हैं। होती ये हवाई है, जोन से ओशन में आ रही है, जैसे इंडियन ओशन में जो आ रही है उसको हम क्या कहते हैं? साइक्लोन कहते हैं। जो आ, क्या कहते हैं पैसिफिक ओशन में आ जाती है उसको हम टाइफून कह देते हैं। तो ये डिफरेंट लोकेशन सा होता है, ठीक हो गया, ये डिफरेंट हमारे पास होते हैं। अच्छा जी, ये मैथ क्या है, इनको हम बाद में देखेंगे। अच्छा जी, how many organs are required to form a state? कितने ऑर्गन होते हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। एक है organ of state, organ of state different है, कितने ऑर्गन रिक्वायर्ड हैं टू फॉर्म अ स्टेट वो डिफरेंट है। चार ऑर्गन चाहिए होते हैं आपको एक स्टेट, हम चार ऑर्गन, ये देखा आपने गलती की, स्टेट के कितने ऑर्गन है? स्टेट के ऑर्गन है तीन। कितने ऑर्गन चाहिए होते हैं एक स्टेट को बनने के लिए? ये दो सवाल डिफरेंट है। आप कहोगे कैसे? अब देखो इसको समझ लेना ताकि आप लोगों को जो ये मसला ना हो। तीन ऑर्गन होते हैं स्टेट के, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी। स्टेट के तीन ऑर्गन हैं ऑफिशियल, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर मुकन्नना और जुडिशरी अदलिया। और चौथा कहा जाता है, ऑफिशियल नहीं होता, मीडिया को चौथा स्टेट कहा जाता है। ये चार स्टेट के हो गए, ये तो एक स्टेट, लेकिन चार चीजें रिक्वायर हैं, जब वो चीजें पूरी होंगी तो हम कहेंगे ये एक रियासत है।
ऐसी चार चीजें जो होना जरूरी हैं, जिसको हम क्या कहेंगे कि ये हमारे पास होंगी पूरी तो हमारे पास क्या होंगी, सियासत है, वो हमारे पास क्या है, सॉरी सियासत है, रियासत है, कि हम इसको रियासत कहेंगे, वो है नंबर वन सोवरेनिटी, हाकमियत होनी चाहिए किसी की। दूसरी वहां एक प्रॉपर गवर्नमेंट होनी चाहिए बाय द पीपल, लोगों की, वहां लोगों की विल से एक गवर्नमेंट होनी चाहिए, उसकी एक स्पेसिफाइड पॉपुलेशन होनी चाहिए और उस मुल्क की, उस रियासत की एक टेरिटरी होनी चाहिए। ये चार चीजें होंगी तो हम उसको रियासत कहेंगे, हम उसको स्टेट कहेंगे। ठीक है, ये स्टेट बन जाएगी। फिर उसके आगे ऑर्गन कितने हैं, तीन। छत्तीस का क्या है, मैंने आपको बता तो दिया, आपने मेरा, आप मैंने जो इतनी चीज आपको समझाई है आपने वो समझी ही नहीं है। मैंने कहा कि एक रियासत को बनने के लिए चार ऑर्गन रिक्वायर होते हैं। जब रियासत बन जाती है फिर उसके ऑर्गन कितने होते हैं, जब एक रियासत बन गई उसके ऑर्गन कितने हैं, वो तीन है। लेकिन एक रियासत को बनने के लिए कितने ऑर्गन हैं, ठीक हो गया, वो है चार। रिक्वायरमेंट है चार की, एक चार चीजें हो जाएंगी। अब जैसे हम कहते हैं कि एक घर को बनाने के लिए कितनी चीजें चाहिए, आप कहोगे सर पांच चीजें चाहिए। ठीक है, अब घर बन गया तो उस घर को चलाने के लिए कितनी चीजें चाहिए, तो आप कहोगे तीन चीजें चाहिए। इसी तरह रियासत को बनाने के लिए चार चीजें चाहिए, रियासत को चलाने के लिए तीन चीजें चाहिए। ये सिंपल चीज याद रख लो, उम्मीद है समझ आ जाएगी। करेंसी ऑफ श्रीलंका क्या है, रुपी। इसका एक ट्रिक मैंने आप लोगों को याद करवाया था रुपी वाला, अगर किसी को याद है तो वो यहाँ बता दे। रुपी की करेंसी पाकिस्तान की भी है, इंडिया की भी है, नेपाल की भी है, साइचल्स की भी है, फिलीपींस की, फिलीपींस की नहीं है, साइचल्स की है श्रीलंका। ठीक है, सिम सिम पी एन, ठीक है, सिम सिम पी एन, इसमें एस से, एक से एस से श्रीलंका, आई से इंडिया, एम से मालदीव, फिर एक एस से साइचल्स और एक आई से इंडोनेशिया और एम से मेरे ख्याल में एक और था, और पी एन पाकिस्तान और नेपाल, इस तरह से था। ठीक है, एक एम से देख लेना क्या बनेगा, ये एस सिम सिम पी एन इसका ट्रिक है। एस से श्रीलंका, आई से इंडिया, एम से हाँ एक मेरे ख्याल में मालदीव है, एक एम जो है वो मॉरिशियस है, आई थिंक इस तरह से है, बाकी कंफर्म देख लेना इसको। मेरे ख्याल में एक मालदीव है और एक मॉरिशियस है। Muslim League started the day of deliverance, तो ये बड़ा पुराना सवाल है। बाईस क्या था, बाईस दिसंबर 1939, बाईस दिसंबर, एमबीबीएस पेन तो डिफरेंट है, 1939 कांग्रेस की हुकूमत जो है वो खत्म हुई थी, कांग्रेस मिनिस्ट्रीज ने इस्तीफा दिया था, जिसकी वजह से मुस्लिम लीग ने योम निजात मनाया था 22 दिसंबर 1939 को। येलो रिवर चाइना के अंदर है जी, second longest river of China. Yellow river क्या है, second longest river of China है, सबसे बड़ा जो चाइना का रिवर है वो क्या है, और ए, क्या कहते हैं उसका नाम है Yangtze river, Y A N बिल्कुल ठीक है। ये एम बी बी एस पेन जो है ये सार्क के मेंबर्स हैं, मालदीव, भूटान, उसके बाद पाकिस्तान, वो सारे। तो यांगटे रिवर जो है वो आपका क्या है, वो आपका चाइना का सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट रिवर है। अच्छा, यहाँ मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊं, मैं आप लोगों को सुबह PDF शेयर करता हूँ, मुझे ईमान से बताओ अभी तक यहाँ कितने हो, चालीस पैंतालीस स्टूडेंट, फोर्टी एट स्टूडेंट हो, फिफ्टी स्टूडेंट्स, पचास में से कितने स्टूडेंट्स को पता था कि मैंने फिफ्टी MCQs या चालीस MCQs आज, आज सिर्फ चालीस ही डिस्कस होते होंगे, चालीस MCQs पढ़ के आए हैं। ये वन वन टू टू कौन है यार? अपना नाम अल्लाह ताला ने यार दिया है, क्यों one one two two, why one one two two? Safeer, Mehboob, Tehmina, Asad, चार लोग हो गए, कबीर पांच हो गए, मुजफ्फर छः, हयात सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, चलो बीस कर लेते हैं, बीस लोग पढ़ के आए होंगे। फर्स्ट डे है, आपका नाम क्या है? शाबाश मुआज। आप, हाँ, मैंने आज आपको ऐड किया, अपने नाम से आना है कल से, चेंज करो अपना नाम, मतलब चेंज मुआज नाम ना चेंज कर लेना, वन वन टू टू चेंज करो। अच्छा लास्ट MCQs आज का, जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट, ठीक हो गया, ये लास्ट MCQs आज फोर्टी ही करते हैं। जी जी साथी मुझे पता है आपको भी आज ही ऐड हुए हैं। जे के एल एफ, जे के एल एफ किसकी पार्टी है, इसके सरबराह का नाम मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। ये पाकिस्तान और इंडिया दोनों से आजादी, आजादी, आजादी चाहते हैं। जे के एल एफ यासीन मलिक, ठीक है, जे के एल एफ यासीन मलिक, जिनको याद होगा, डेट भी याद मैंने आपको करवाई थी, उन्नीस मई दो हज़ार बाईस को इंडियन, इंडियन जेल के अंदर ये बंद हैं और उन्नीस मई दो हज़ार बाईस को इंडिया ने इन्हें सजाए, सजाए मौत कह रहा हूँ, क्या कहते हैं, उम्र कैद की सजा जो है वो दी थी, लाइफ इम्प्रिजनमेंट की यासीन मलिक साहब, यासीन मलिक साहब को लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सजा दी थी यासीन मलिक को, ठीक है। तो ये आप लोगों ने याद रख लेना है, ठीक हो गया, ओके हो गया। तो आज मेरा इरादा था फिफ्टी ये हो जाते, कन्फ्लिक्ट ओवर बॉर्डर चाइना, ये नरगोनो काराबाख, ये हमें पता है, साइक्लोन विली विली होते हैं, और बलोची ट्राइब सी ऑप्शन उनतीस जून नाइनटीन फोर्टी सेवन, ये फ्रैक्शन के सवाल आ गए।
या अगर हम इनको जल्दी जल्दी गुजार लेते हैं, चलो आगे फ्रैक्शन के ही हैं, ये कॉटन होती है, यूजर नेम, चलो यहाँ से कल स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। फोर्टी से ऑनवर्ड, बीच में तीन चार वो मैथ के हैं वो छोड़ के, तो हम यहाँ से फोर्टी वन से नरगोनो काराबाख है, यहाँ से ऑनवर्ड हम इंशाल्लाह इसको कल देख लेंगे, ठीक हो गया। यहाँ से ऑनवर्ड हम कल देख लेंगे। कल मैं देखूंगा, कल जुमा है, अगर कल टाइम हुआ तो कल शायद फिर लेक्चर हम ज़्यादा कर लें, ठीक हो गया। इंशाल्लाह कल मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखो, दुआओं में याद रखो। अल्लाह हाफिज़, रब राखा। अच्छा जी, <clears throat> हमने हमने कल चालीस तक देख लिया था, तो इसको भी हमने देख लिया था कि कॉन्फ्लिक्ट ओवर बॉर्डर की region claimed by two countries for areas Nagorno Karabakh, ठीक है। नवंबर दो हज़ार बीस में जंग भी हुई थी इसके ऊपर, आर्मीनिया और आज़रबाईजान, ठीक है, आर्मीनिया आर्मीनिया और आज़रबाईजान के दरमियान जो है, आर्मीनिया और आज़रबाईजान के दरमियान ये एरिया है कॉन्फ्लिक्टेड, तो इसको हम पहले भी बहुत ज़्यादा देख चुके हैं। अच्छा वैसे मैं ना एक आप लोगों को एक चीज़ बताता हूँ, मैंने रिकॉर्डिंग ऑन कर ली है लेकिन उसमें ही मैं आप लोगों को एक चीज़ बताता हूँ। मैं अभी देख रहा था, जैसे ही मैंने लेक्चर ऑन किया ना तो सारे लोग ज्वाइन कर रहे थे। अभी भी आप देख लो, एक नज़र डाल के देखो, सरसरी सी नज़र, ग्रुप के अंदर ना हमारे जो स्टूडेंट्स हैं मिक्स हैं, मतलब फिफ्टी परसेंट ही ख़वातीन है, फिफ्टी परसेंट ही मेल है। लेक्चर स्टार्ट हुआ है, पहले पंद्रह से बीस स्टूडेंट्स ने ज्वाइन किया ना, उसमें सिर्फ एक मेल था। टाइम के ऊपर आने में सारी फीमेल्स थी। अभी भी आप देख लो लेक्चर में मोस्टली आपको फीमेल्स नजर आएंगी। फिर हम लड़के जो है वो शिकवा करते हैं जी ये है, हम यहाँ रह गए, हम ये नहीं करते। तो मेहनत जो है ना, या एक कमिटमेंट लेवल, वो आपको अचीव करना पड़ता है उस तरह से। कोई दो मिनट लेट आ रहा है, फिर पाँच मिनट लेट आ रहा है। लेकिन मैंने मैंने मैं वही बात कर रहा था कि मैंने जब स्टार्ट किया है, जब मैंने ये इसको स्टार्ट किया है मीटिंग को, तो दस से पंद्रह जो फौरन ऐड हुए हैं जिन्होंने ज्वाइन किया है, वो सारी की सारी फीमेल्स थी, ठीक है। तो ये चीज़ एक शिकवा होता है हमारा मोस्टली बहुत ज़्यादा, ख़ासतौर पे लड़कों का, तो कि हम जो है इस तरह से और वो, तो वो एक जो लेवल है कमिटमेंट लेवल का। अब मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती आप लोगों की, मैंने तीन चार स्टूडेंट्स को मुझे मैसेज आया कि सर मेरा इतवार को पेपर है इसलिए मैं आपका लेक्चर ज्वाइन नहीं कर रहा। मैंने कहा यार मैं लेक्चर में लतीफ़े सुनाता हूँ, मैं भी लेक्चर में पढ़ा ही रहा हूँ ना, जो पेपर है उसी के रिलेटेड पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोग जो है क्या कहते हैं, मैं यहाँ आओगे तो आपका फायदा ही होना है। ये क्या लॉजिक है सर मेरा लेक्चर मेरा पेपर है, पेपर खत्म होगा फिर मैं लेक्चर में आऊंगा।
ठीक है, तो मैंने कहा मैंने कहा एक दफा बता दूं आप लोगों को, तो थोड़ा सा ना ये चीजें बड़ी मैटर करती हैं प्रोफेशनल लाइफ में आगे जाओगे ना, पंक्चुअलिटी और कमिटमेंट लेवल, ये चीज़ आपकी बड़ी मैटर करती है, तो कोशिश करो। अच्छा जी, नरगोनो काराबाख ये चीजें हो गई। और साइक्लोन, इनके बारे में कल हमने देखा था, साइक्लोन के बारे में कितनी स्पीड मैंने बताई थी, 119 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, विंड की स्पीड, तो उसके बाद ये होता है। अच्छी बात है ना, देखो पेपर की ही तैयारी हो रही है इधर, तो ये चीज आपने देखना है। साइक्लोन इन ऑस्ट्रेलिया, विली विलीज उन्हें कहते हैं, सी ऑप्शन, ठीक हो गया, विली विलीज इसे कहते हैं, सी ऑप्शन। आज मैं आप लोगों को, आज मैं थोड़ा सा स्लो कह लो, क्योंकि मुझे पता है मैंने दो लेक्चर्स के अंदर ये कंप्लीट करना है, आज ही कंप्लीट करना है। कल ऑफ होगा, ठीक है, कल मैं लेक्चर नहीं लूंगा, परसों मुझे कुछ काम है तो जिसकी वजह से शायद कल मैं बिजी हूँ, तो अभी बता रहा हूँ कल ऑफ होगा। संडे को लेक्चर होगा नहीं होगा वो मैं आपको बता दूंगा। अगर संडे को हुआ तो उस दिन भी हम एक घंटा डिटेल में ज़्यादा ही पढ़ेंगे, ठीक हो गया। तो कल का लेक्चर नहीं होगा तो हम आज इस सारे साठ एमसीक्यूज को डिटेल में करेंगे, सुकून से करेंगे, ज़्यादा स्पीड भी नहीं लगाऊंगा और डिटेल में चीज़ों को कर लेंगे। तो कल आप लोग ज़रा सुकून से रेस्ट करिएगा सारे। अच्छा जी, व्हेन बलोची ट्राइब, अच्छा ये ना सवाल गलत है, when Balochi tribe join Pakistan, Hafsa मुझे एंड में, मैं एंड में आपके जवाब देता हूँ जरा, अब ना थोड़ा सा हम पढ़ लें फिर बीच में ना डिस्ट्रैक्ट ना हो जाए, मैं आपको बताता हूँ उसका भी, मुझे बाद में याद करवाइएगा। When Balochi tribe join Pakistan, तो ये है when Balochi tribe decided, Balochi जरगा हुआ था पाकिस्तान बनने से पहले, तो उनतीस जून 1947, ठीक हो गया, उनतीस जून 1947 को जिरगा हुआ था बलोची ट्राइब, उन्होंने तब फैसला किया था कि हम पाकिस्तान जो है वो ज्वाइन करेंगे, तो उनतीस जून 1947, ठीक हो गया, ठीक हो गया, ओके हो गया, चलिए अब कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो उनतीस जून 1947 को उन्होंने बलोची ट्राइब ने ये डिसाइड किया था कि वो पाकिस्तान को ज्वाइन करेंगे। और वैसे बलोचिस्तान आपको पता है, बलोचिस्तान एक कोई वो था, यहाँ कलात डिफरेंट रियासतें थी, तो कलात रियासत थी, उसने मार्च 1948 को पाकिस्तान को ज्वाइन कर लिया। लेकिन बलोचिस्तान एज अ प्रोविंस कब बना था ऑफिशियल, वो आपको पता है 1970 के अंदर, ठीक है। बलोचिस्तान जो है, बलोचिस्तान एज अ प्रोविंस जो है वो कब बना था, वो 1970 में। और वो पहले क्या, ये जो बलोचिस्तान का एरिया, ये कलात रियासत थी, ठीक है, कलात की रियासत थी, उसने मार्च जो है 1948 को ज्वाइन किया था। तो ये सारी चीजें आपने याद रख लेनी है, बिल्कुल। यकम जुलाई 1970 को बलोचिस्तान पाकिस्तान का सूबा जो है वो बन गया था। अच्छा जी, उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास which crop require high temperature, light rainfall और इरिगेशन, लाइट रेनफॉल, ठीक है, हाई नहीं, अगर हाई होती तो फिर हमारे पास राइस होता, राइस को जो है ज्यादा पानी चाहिए होता है। कॉटन जो है, कॉटन को लाइट रेनफॉल, लाइट इरिगेशन, ठीक हो गया, और उसके बाद हाई टेम्परेचर चाहिए होता है। तो ये हमारे पास क्या है, कॉटन, ठीक है, जब हम कॉटन, कॉटन होती है, सी ऑप्शन। अच्छा जी, ये आपको सबको पता ही है, जैसे कोई भी ईमेल होगी आपकी, अब जैसे है सफ़ीर है तो Safeer at the rate of Gmail dot com dot info, ठीक हो गया। तो इस तरह से ये होता है।
तो बी ऑप्शन इसकी हमारे पास करेक्ट हो जाएगी, ए नहीं बी ऑप्शन। आगे कोई वो उसका नाम भी होता है ना, वेबसाइट का नाम आएगा फिर डॉट कॉम या डॉट इन्फो होता है, ठीक है। नेट ठीक करो, जिसके पास इशू आ रहा है नेट ठीक करो अल्लाह के बंदो। इंस्टाग्राम पे रीलें टिकटॉक देखने के लिए नेट ठीक होता है। What is the full form of SQL? Structured query language, ठीक हो गया। जो स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में डाटा होता है उसी ये लैंग्वेज होती है, ठीक है। तो structured query language, A option. What, which of the following, which of the following replace the vacuum tubes? आपको पता है Computer की पांच जनरेशंस हैं, Computer की पांच जनरेशंस हैं। जो सबसे पहली जनरेशन थी उसके अंदर क्या यूज होते थे? वैक्यूम। उसके अंदर क्या यूज होते थे? उसके अंदर यूज होते थे जी आपके वैक्यूम, ठीक है। नाइनटीन फोर्टीज से लेकर नाइनटीन फिफ्टीज तक वैक्यूम ट्यूब उसमें यूज होती थी। फिर आगे ट्रांजिस्टर बेस, तो वैक्यूम को किसने रिप्लेस कर दिया? Transistor, second generation computers. Transistors को किसने रिप्लेस किया? सेकंड जनरेशन को थर्ड जनरेशन ने, वो था इंटीग्रेटेड सर्किट ने। वो किसने रिप्लेस कर दिया? थर्ड जनरेशन में क्या आए? इंटीग्रेटेड सर्किट्स आ गए। जो फोर्थ जनरेशन आई, इंटीग्रेटेड सर्किट को रिप्लेस किया माइक्रो प्रोसेसर्स ने। जो फोर्थ जनरेशन आई उसमें माइक्रो प्रोसेसर थे। और अब जो फिफ्थ जनरेशन चल रही है उसमें क्या है? एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। तो आपने क्या, सबसे पहले क्या आया? Vacuum, vacuum tubes. Vacuum tubes को किसने रिप्लेस किया? ट्रांजिस्टर्स ने। ट्रांजिस्टर्स को किसने रिप्लेस किया? इंटीग्रेटेड सर्किट्स ने। इंटीग्रेटेड सर्किट्स को किसने रिप्लेस किया? माइक्रो प्रोसेसर्स ने। और माइक्रो प्रोसेसर्स को अब किसने रिप्लेस कर दिया है? आई ए आई, जिसको हम क्या कहते हैं? Artificial intelligence. Which tool bar has slide design? Slide design जो है फॉर्मेटिंग टूल बार की जो ऑप्शन है उसमें होता है सी ऑप्शन, ठीक हो गया। सी ऑप्शन इसकी हमारे पास करेक्ट हो जाएगी। मैंने आप लेट हैं, ये जो लेट आ रहे हैं ना शहजादे और शहजादियां, इसका भी मैंने कुछ कर देना। मैंने पहले तीन से चार मिनट करके ना मैंने लॉक कर दिया करनी है। मैंने देखा है, मैंने पहले पांच मिनट सारों को देखा है कि कौन कौन आया हुआ है, कौन कौन नहीं आया हुआ। सफीर मुझे दांत नजर आ रहे हैं तुम्हारे, किस वजह से निकल रहे हैं। The Blue Lagoon is located in Iceland. कोई भी लगून आएगा ना, ये आपका क्या है? ब्लू लगून जो है ये आपका एक टूरिस्ट प्लेस है, ठीक है, आइसलैंड के अंदर। कोई भी लगून आएगा ना, sky lagoon, secret lagoon, blue lagoon, ये आपका कहाँ है? आइसलैंड के अंदर। ये क्या है? ठीक हो गया, ये क्या है?
आइसलैंड के अंदर, बी ऑप्शन, ठीक हो गया, क्या है? B option. अच्छा जी, Soviet leader Mikhail Gorbachev, Mikhail Gorbachev जो हैं इन्होंने दो पॉलिसीज दी थी, ग्लासनट की और पेरेस्ट्राइका। अब ग्लासनट जो पॉलिसी थी ये क्या थी? ओपननेस की। अब यहाँ इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड अगर आप लोगों को मैं बता दूं तो मिखाइल गोर्बाचोव जो हैं ये सोवियत यूनियन के आखिरी प्रेसिडेंट थे, ठीक है। सोवियत यूनियन जब टूटा 1991 के अंदर, सोवियत यूनियन टूटा, सोवियत यूनियन जब टूटा तो उसके अंदर से 15 रियासतें निकली। उसके अंदर से कितनी रियासतें निकली? 15 रियासतें निकली। ये जो आप कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ये सारी रियासतें जो है कहाँ से निकली हैं? आपके सोवियत यूनियन से। PPSC का सवाल है कि कितनी रियासतों में वो टूट के बिखर गया था, तो 15 रियासतों में बिखरा था। तो ये मिखाइल गोर्बाचोव, बिल्कुल इनके भी रिसेंटली डेथ हुई है पिछले साल, 2 साल पहले, 31 अगस्त 2022 को, ठीक है, 31 अगस्त 2022 को ये मिखाइल गोर्बाचोव, ये यूएसएसआर के आखिरी प्रेसिडेंट थे सोवियत यूनियन यूनाइटेड के। तो ये जब सोवियत यूनियन टूटा, तो सोवियत यूनियन टूटा तो उसके बाद फिर इन्होंने क्या किया, उन्होंने कुछ पॉलिसीज बनाई ओपननेस की। तो उनकी जो पॉलिसीज थी वो ये थी, बी ऑप्शन, कि हम क्या करेंगे, अब टॉलरेंट सोसाइटी बनेंगे, हम पूरी दुनिया के साथ ओपननेस करेंगे, हम ट्रांसपेरेंसी लेके आएंगे, हम दुनिया के साथ। ये पहले सोवियत यूनियन के अंदर सोशलिज्म का कॉन्सेप्ट था, तो उन्होंने कहा अब हम ओपननेस लेके आएंगे। तो ये दो पॉलिसीज थी जो कि लेके आए थे, ठीक हो गया। तो यूएसएसआर, यूएसएसआर का मतलब पता है, यूनाइटेड सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक, ठीक हो गया। USSR stand for United Soviet Socialist Republic, ठीक है। ये आप लोगों ने इसको क्या रखना है, इसको भी याद रखना है। अच्छा जी, हाँ, व्लादिमीर लेनिन, वो पुरानी चीज है, इतनी पुरानी हमें जाने की जरूरत नहीं है। 1900 वो सारी इसमें रेवोल्यूशन आई थी, आपको पता है, इसमें रेड रेवोल्यूशन आई। अच्छा, which women scientist led to the foundation of fibre optics cable, तो ए ऑप्शन, ठीक है, शर्ली जैक्सन साहिबा, डॉक्टर शर्ली जैक्सन साहिबा जो है उनकी जो है ये ऑप्टिक फाइबर केबल के अंदर जो है उनकी रिसर्च थी, जिसके अंदर आपको पता है आजकल आ, क्या कहते हैं, वैसे भी इसका फाइबर, फाइबर वाल, ठीक है, फाइबर वाल का बड़ा चर्चा है आजकल, वो डिफरेंट है, ये डिफरेंट है, वैसे बता रहा हूँ। जनरल कमर जावेद बाजवा, ठीक है, जनरल कमर जावेद बाजवा, तो शुक्र है कज, कजर लिखा हुआ है, कुछ और नहीं लिखा हुआ, अल्लाह खैर करे। एवं कुछ कुछ और बेचारा जो है वो कुछ और नहीं लिखा हुआ। मैंने भी अभी गौर किया क्या लिखा हुआ कमर जावेद बाजवा, अल्लाह खैर करे। चलो, जूम पे तो नहीं सुन रहे ना, व्हाट्सएप पे सुन लेते हैं, जूम पे तो कोई नहीं सुन रहा होगा।
चलो खैर, मैंने ये लेक्चर यूट्यूब पे अपलोड ही नहीं करना। अच्छा, जनरल रिस्पेक्टेड कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, ठीक है, तो उन्होंने ब्रिगेडियर राजा रिजवान साहब हैं उनको पनिशमेंट दी थी, ठीक है, उनको क्या कहते हैं पनिशमेंट हुई थी राजा ब्रिगेडियर राजा रिजवान साहब, ठीक हो गया। और अभी रिसेंटली आपको मैं अभी जुलाई के Current Affairs में करवाऊंगा, आप में अगर कोई आप में से Current Affairs को फॉलो कर रहा है तो कल परसों, कल परसों या दो तीन दिन पहले की बात है, लेफ्टिनेंट जनरल, एक लेफ्टिनेंट है, मैं जनरल है या कर्नल है, अकबर, उनको भी जो है इसी के ऊपर जो है चौदह साल या कुछ कोर्ट मार्शल, उनको भी सजा सुनाई गई, ठीक है, तो वो भी हम करेंगे, ठीक है। कोर्ट मार्शल हुए हैं, उनका नाम अकबर है, लेफ्टिनेंट कर्नल है, जनरल नहीं होंगे, लेफ्टिनेंट कर्नल है मेरे ख्याल में, तो वो भी मैं आपको जुलाई के Current Affairs में कराऊंगा। अकबर नाम है, मुझे अकबर नाम है, ये नाम याद है। स्टडी ऑफ टिश्यूज क्या होता है जी? हिस्टोलॉजी। एनाटॉमी आपको पता है क्या होती है, आपके बॉडी का जो स्ट्रक्चर है उसके बारे में। और सेल्स की जो स्टडी है, ठीक है, सेल्स की जो स्टडी है वो साइटोलॉजी होती है। वो क्या होती है? साइटोलॉजी। तो एनाटॉमी इंटरनल उसकी जो स्टडी है बॉडी की हो गई, हिस्टोलॉजी आपकी क्या हो गई, टिश्यूज की स्टडी, और सेल्स के स्ट्रक्चर्स की उनकी जो स्टडी है उसको हम क्या कहते हैं, सेल का जो स्ट्रक्चर है उसकी स्टडी, उसके रिलेटेड साइटोलॉजी। सेंटो, हाँ मेहदी और राजा जो आदिल राजा उसको भी हुई थी, बिल्कुल ऐसे ही है, मैंने करवाया हुआ है। अच्छा, सेंटो बताया हुआ है, कोई बताने की जरूरत तो नहीं है, बस डिस्कशन कर चुके हैं ना हम, सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। बल्कि रुको आप लोगों से पूछता हूँ, आप लोगों का तो पता लगे ना, सेंटो क्या कहते हैं इसको, सेंटो का दूसरा नाम क्या है? सेंटो जो है, पाकिस्तान ने कब सेंटो पैक्ट ज्वाइन किया था, पाकिस्तान ने सेंटो पैक्ट कब लीव किया था? बगदाद पैक्ट कहते हैं इसको, शाबाश। नाइनटीन, शाबाश, 1955 में पाकिस्तान ने ज्वाइन किया था और 1979 के अंदर पाकिस्तान ने इसको छोड़ा था। सीटो पहले ज्वाइन किया था 54 में, उसको पाकिस्तान ने पहले 1973 के अंदर छोड़ दिया था। ठीक हो गया, इस तरह से आपने याद रखना है। Which of the following can not change fonts, तो इंडेंट केस जो है इसमें आप फॉन्ट साइज चेंज नहीं कर सकते। लोअर केस से भी फॉन्ट चेंज होता है, अपर से भी होता है, टोगल या ऑटोमेटिकली आपका आप सेट कर दो टोगल केस, तो इससे भी आपका जो फॉन्ट है वो चेंज हो जाता है, लेकिन इंडेंट केस से आपका जो चेंज है फॉन्ट के अंदर चेंजेस नहीं ला सकते, तो D option. A U turn came in foreign policy of Pakistan, तो दो हज़ार एक, 2001 में क्या वाकया हुआ था कि पाकिस्तान को अपनी जो है फॉरेन पॉलिसी को चेंज करना पड़ा था वॉर अगेंस्ट टेररिज्म के हवाले से। किसी को कोई याद हो, ट्विन टावर का कोई वाकया हुआ हो, नाइन इलेवन हुआ था, शाबाश, ठीक है, नाइन इलेवन, ठीक है, नाइन इलेवन हुआ था 2001 के अंदर, ट्विन टावर के अंदर जो जहाज जिसकी फिर बाद में उन्होंने उसामा बिन लादेन के ऊपर जिम्मेदारी डाली, तो वो 2001 में पाकिस्तान ने अपनी फॉरेन पॉलिसी को शिफ्ट किया था, तो बी ऑप्शन, ठीक हो गया, B option. Which part of camera is analog to retina in human eye?
रेटिना, रेटिना की अगर बात की जाए तो वो है आपका फिल्म, फिल्म होती है ना, फिल्म, जो फिल्म है आपकी, फिल्म, ये फिल्म या फिल्म, जो फिल्म है आपकी ए, कैमरा की, वो जो है आपकी ए, क्या कहते हैं, जो ह्यूमन आई का रेटिना है उसके एनालॉग होती है। अच्छा, अगर कोई आपसे पूछ ले, बताता हूं बताता हूं, ये ये अभी डिस्कस करता हूं सफीर, दो मिनट रुको, ये चीजें मैंने बतानी है, मैं यहां से आगे जाने दो मुझे। शटर, शटर का पूछ लिया जाए कि शटर जो है वो किसके एनालॉग है, तो आपकी आंख में एक होता है आयरस, ठीक है, आयरस, आयरस का क्या काम होता है? आयरस जो है आपका वो देखता है कि हाउ आपकी कितनी लाइट जो है वो आपके प्यूपल से पास हो सकती है, ये आयरस का फंक्शन होता है, ठीक हो गया। जिसकी आवाज डिस्टॉर्ट हो रही है आई थिंक उसके नेट का इशू होगा, बाकी किसी का इशू तो नहीं है, अगर होता तो सब मुझे अभी तक यहाँ पढ़ चुके होते हैं कि सर आपका नेट नहीं सही आ रहा। हाँ क्लियर आवाज। शटर जो है, शटर किसके एनालॉग है? शटर किसके एनालॉग है? आयरस के। और आयरस का फंक्शन क्या होता है कि लाइट को वो देखता है, तो शटर का भी यहाँ यही फंक्शन होता है कि कैमरे में कितनी लाइट, क्या फंक्शन है, कितनी लाइट जो है वो प्यूपल तक जा सकती है आंख में, जो आयरस का फंक्शन होता है सेम फंक्शन शटर करता है। अपर्चर, अपर्चर जो है आपकी आंख का जो एक जुज है उसे कहता है pupil, P U P I L, उसके एनालॉग होता है, ठीक है। फिल्म का पूछ लिया जाए तो फिल्म किसके है? आपके कैमरा के, आपकी आंख के अंदर जो रेटिना होती है उसका, ठीक हो गया। शटर का पूछ लिया जाए तो आयरस, और अपर्चर का पूछ लिया जाए तो प्यूपिल, ये तीनों जो हैं आपके आंखों के रिलेटेड जो हैं उनके एनालॉग होते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं, उसके बाद हम आ जाते हैं आपके लेंस की तरफ। कैमरे के अंदर जो लेंस यूज होता है उसको हम क्या कहते हैं? कन्वेक्स लेंस कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं? कन्वेक्स लेंस कहते हैं। जो कि आंख आपकी ह्यूमन आई होती है उसमें भी कन्वेक्स लेंस होता है, लेकिन बाई कन्वेक्स लेंस होता है, उसको हम क्या कहते हैं? बाई कन्वेक्स लेंस, ठीक है। जो आपका ये स्टेटमेंट पढ़ो कि आंख और कैमरा ऑलमोस्ट एनालॉग होती हैं इसमें चीजें। जो आपके रेटिना है वो कैमरे के किसकी तरह, कैमरे में कौन सा पार्ट है जिसके एनालॉग उसकी तरह का काम करता है, वो है फिल्म। जो शटर है कैमरे का वो आंख का एक पार्ट होता है उसे कहता है आयरस, उसकी तरह ये काम करता है। और अपर्चर जो है ये प्यूपिल जो है उसकी तरह ये काम करता है, ठीक हो गया। हाँ ये अच्छा ट्रिक है, कैमरे के छह स्पेलिंग है कन्वेक्स, और कैमरे के भी छह बनते हैं स्पेलिंग, और कन्वेक्स में भी छह बनते हैं, तो बिल्कुल ठीक हो गया। तो कन्वेक्स लेंस होता है आपके कैमरे के अंदर, और आईज के अंदर आपका बाई कन्वेक्स लेंस होता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो कन्वेक्स लेंस और किस किस में होता है? ये जो आपकी गाड़ियां हैं, ये जो आपकी बाइक्स हैं, इनके जो रेयर व्यू कैमरा मिरर होते हैं जिसमें आप बैक साइड से देख रहे होते हो, उनके अंदर कन्वेक्स लेंस होता है। उनके अंदर कन्वेक्स, वो क्या होता है, वो कन्वेक्स उनके अंदर यूज होता है। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि आपकी जो गाड़ियां हैं या बाइक्स हैं उनकी जो हेडलाइट्स हैं, उनकी हेडलाइट्स में कौन सा यूज होता है लेंस, तो आप वहां कन्वेक्स नहीं कहोगे, वो क्या यूज होता है, वो आपका कनकेव होता है। ठीक हो गया, वो आपका क्या होता है, कनकेव होता है। अब यहां सफीर ने एक बात की कि फार साइटेडनेस, एक आपकी बीमारी होती है उसको कहते हैं मायोपिया। उसको क्या कहते हैं, मायोपिया। मायोपिया में क्या होता है, आपको दूर का नजर नहीं आता, पास का नजर आता है। ठीक है, आपको दूर की चीजें नजर नहीं आती। तो जब दूर की चीजें आपको नजर नहीं आती, मायोपिया को आपने जब सेट करना होता है तो मायोपिया के लिए आप क्या यूज करते हैं, मायोपिया को सही करने के लिए आप कनकेव मिरर यूज करते हैं। ठीक है, जब आपको दूर का नजर नहीं आता होता तो आप कनकेव यूज करेंगे, जब आपको पास का नजर नहीं आता होता तो फिर आप कन्वेक्स जो है वो यूज करोगे। जहां जूम करना है, पास की बात होगी, वहां हमेशा आप कन्वेक्स जो है वो यूज करोगे। ये चार पांच छह सात जो मैंने चीजें बताई हैं, ये सारे PPSC के सवाल हैं जो डिफरेंट तरह से आपसे पूछे जा सकते हैं। ठीक हो गया। जब भी मायोपिया की बात आएगी, myopia is corrected by concave lens. ठीक है, मायोपिया के बाद एक आपकी दूसरी होती है, उसका नाम मुझे भूल गया, जिसमें आपको पास की चीजें नजर नहीं आती, उसका वर्ड भी इसी तरह होती है। नहीं, मायोपिया के लिए कनकेव, हाँ मायोपिया दूसरा होता है हाइपरोपिया, जो पास वाला होता है उसे कहते हैं जजाकल्ला हाइपरोपिया। ठीक हो गया, हाइपरोपिया। मायोपिया के लिए कनकेव है, कहते हो तो मैं अगेन इसको कंफर्म भी कर लेता हूं। मायोपिया इज करेक्टेड बाय, मैं अगेन इसको देख लेता हूँ, कनकेव लेंस है। शॉर्ट साइटेडनेस कहते हैं उसको, कि सिर्फ पास की चीजें नजर आती हैं। ठीक है, हाँ, फार के लिए जब दूर की आ, क्या कहते हैं उसमें क्या होता है आपको, जो शॉर्ट साइटेडनेस है उसमें आप कनकेव जिसको मायोपिया, और शॉर्ट जो शॉर्ट साइटेडनेस है उसके लिए कनकेव है जो मायोपिया है। ठीक हो गया। और क्या कहते हैं जो मैंने आपको हाइपरोपिया बताया उसमें आपको कन्वेक्स होता है। ठीक है, जो मैंने बताया बिल्कुल वैसे ही है। अच्छा जी, sports such as netball, hockey and football involve open skills. Open skill और क्लोज स्किल्स क्या होती हैं? क्लोज स्किल्स ये होती हैं कि जिसमें आप पहले प्री प्लान अपना माइंड बना के आते हो, जिसमें आपको एट द स्पॉट कोई भी मूवमेंट करने की जरूरत पेश नहीं आती। आपने जो फॉर एग्जाम्पल क्या है, फॉर एग्जाम्पल आपका स्विमिंग है, फॉर एग्जाम्पल आपकी शूटिंग है, आप उसमें एट द स्पॉट जिम्नास्टिक हो गया आपका, ठीक है, जिम्नास्टिक हो गया, गोल्फ हो गया, उसमें आप प्री प्लान सारी चीजें करके आते हो, आपने जाके स्पोर्ट्स में इंप्लीमेंट कर देनी है। इस तरह की जो क्या कहते हैं आपकी स्पोर्ट्स हैं वो आपकी क्लोज स्किल्स में आती हैं। लेकिन जिसमें आपको एट द हॉकी के अंदर हो सकता है आप कुछ और सीख के आओ, ग्राउंड में आपको आगे कुछ और सिलेबस में आ जाए, तो इस तरह की जो जिसमें आपको एट द स्पोर्ट चेंजिंग करनी है, जैसे क्रिकेट हो गई, ये जो है इसमें आपको ओपन स्किल्स रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, गोल्फ हो गई, जिम्नास्टिक हो गई, स्विमिंग है, शूटिंग वगैरह है, इस तरह जिसमें आप पहले प्री प्लान करके आते हो, बस आपने एक दफा जो प्रैक्टिस की हुई है वही जाके आप लोग शूटिंग में कर दोगे, ये आपकी क्लोज स्किल्स हैं। जिसमें आपको एट द स्पॉट चीजें बदलनी पड़ती हैं वो आपकी ओपन स्किल्स होती हैं।
In world war second which battle support, air support जो है सबसे ज्यादा जरूरी थी। सेकेंड वर्ल्ड वार जो है 1939 से 1945 तक रही थी, और ये बंद कब कैसे हुई थी? हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर जो है दो बम गिराए गए थे, ठीक है। हिरोशिमा के ऊपर कौन सा बम गिराया गया था, पता है किसी को? हिरोशिमा के ऊपर कौन सा बम गिराया गया था? लिटिल बॉय, न्यूक्लियर बम तो था, उसका नाम था लिटिल बॉय। 6 अगस्त को, 6 अगस्त, 6 अगस्त 1945 को लिटिल बॉय हिरोशिमा पे गिराया गया। फिर फैट मैन जो है, फैट मैन नागासाकी के ऊपर गिराया गया। फैट मैन जो है वो 9 अगस्त 1945 को फैट मैन, ये मैंने, अ, करवाया हुआ है इसलिए जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको याद है, ठीक हो गया। लिटिल बॉय छोटा बच्चा, लिटिल बॉय छोटा बच्चा, हिरोशिमा में एच पहले आता है तो वो पहले एच के ऊपर, और जो फैट मैन है, मैन बड़ा होता है तो नागासाकी में एन बाद में आता है अल्फाबेटिकली, तो वो बाद में उसके ऊपर गिराया गया। एक 6 को गिराया, एक 9 को गिराया, ये मैंने आप लोगों को याद करवाया हुआ। ऑल Computer, अ, पेरिफेरल्स, अ, पेरिफेरल्स जो होते हैं वो मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट होते हैं, बी ऑप्शन, ठीक हो गया, B option. Two nuclear model 1945 में, ये शहरों के रिलेटेड था कि आपके जो सिटीज हैं वो डिफरेंट तरह से जो है वो एक्सपेंड कर सकते हैं। टू न्यू, टू न्यूक्लियर मॉडल जो है ये तब उ-, हमें मिला था। ये एक भाई साहब, दो भाई साहब थे हमारे पास, एक का नाम था एडवर्ड उलमैन और दूसरे भाई साहब का नाम हैरिस था, ठीक है। एक का नाम एडवर्ड था, दूसरे का नाम हैरिस था। इन दोनों ने ये टू न्यूक्लियर मॉडल दिया था। ये सिटीज की एक्सपेंशन के रिलेटेड था कि आप सिटीज की मॉडिफिकेशन किस तरह से कर सकते हैं। तो 1945 में सी ऑप्शन इसकी हमारे पास करेक्ट हो जाएगी। On which agreement Muslim League, uh, Muslim League, Congress, Sikh, ये सारे जिसके ऊपर एग्री हुए थे वो आपका 15 अगस्त 1947 को एक एक्ट पास हुआ था, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट, जिसके तहत पाकिस्तान इंडिया को आजादी मिली थी। उसके ऊपर सारों ने एग्री किया था और ये लॉर्ड माउंटबेटन जो कि आखिरी वाइसराय थे उनके दौर में ये हुआ था। तो बी ऑप्शन इसकी हमारे पास करेक्ट हो जाएगी। लार्जेस्ट आयत ऑफ कुरान इज, कुरान की सबसे जो लार्जेस्ट, सबसे, सॉरी लार्जेस्ट नहीं, सॉरी लॉन्गेस्ट, दुनिया कुरान की जो सबसे लॉन्गेस्ट आयत है उसका वो सूरह किसके अंदर है? सूरह बकरा के अंदर है, और उसका आयत नंबर क्या है? 282। उसका, अ, क्या कहते हैं, अ, नंबर क्या है? 282। और इसको क्या कहते हैं? इसको आयत ऑफ लोन कहते हैं, ठीक है। लोन वर्स, लोन जो क-, कर्जा होता है ना, लोन, लोन वर्स इसको कहते हैं। इसका नाम भी पूछा जाता है कि लॉन्गेस्ट आयत ऑफ कुरान जो है इसका नाम क्या है, तो लोन वर्स इसको कहते हैं, ये याद रखना है। इसी तरह 255 आपकी आयत है, आयत नंबर जो कि सूरह बकरा के अंदर आती है, उसका सवाल भी पूछा जाता है, आयतुल कुर्सी, ठीक हो गया, आयतुल कुर्सी। मैंने देखा नहीं है सूरह बकरा के रुकू अगर पूछे हैं तो मे भी हो सकता है 40 हैं, हो सकता है फिर पूछा गया हो कहीं यह सवाल, अगर कहीं नजर में आएगा तो देख लेंगे सूरह बकरा के रुकू, ठीक हो गया।
अच्छा, नेशनल हाईवे वाले में हो सकता है मे बी, अगर आए हो तो याद रख लो चालीस रकू, इसको कंफर्म भी कर लेना कि सूरह बकरा के चालीस रकू हैं, अगर नेशनल हाईवे और मोटरवे के उसमें पूछा गया है ये तो। अच्छा जी, उसके बाद अगर हम बात करें, ये अल्लामा इकबाल का पीएचडी के जो थीसिस है उसका टाइटल पूछा जाता है, development of metaphysics in Persia. ये बहुत पुराना सवाल है, सबको पता है जिसने ओल्ड पेपर्स किए हैं, तो ए ऑप्शन, ठीक है। ये कायदे आजम की जो पीएचडी थी उसका क्या था, ये टाइटल था उनकी पीएचडी का, the development of metaphysics in Persia. Red Sea is connected to, Red Sea जो है, जो रेड सी है हमारे पास वो इंडियन ओशन के साथ कनेक्ट होता है, ठीक हो गया, हाँ म्यूनिख यूनिवर्सिटी से किया। रेड सी जो है वो आपका कौन सी गल्फ से कनेक्ट होता है? रेड सी जो है वो गल्फ ऑफ एडन है, उसके थ्रू कनेक्ट होता है और ये फिर इंडियन ओशन के साथ कनेक्ट हो जाता है। इंडियन ओशन को रेड सी के साथ दो जो स्ट्रेट हैं वो कनेक्ट करती हैं, एक बादुल बाबुल मंदब स्ट्रेट और दूसरी आपकी गल्फ है, गल्फ ऑफ एडन, ठीक है। स्ट्रेट आपकी क्या होती है, गल्फ एक होती है, गल्फ एक होती है आपकी, अल्लाह भला करे, बे, ठीक है। दुनिया की सबसे बड़ी जो गल्फ है वो है गल्फ ऑफ मैक्सिको, और बे है दुनिया की सबसे बड़ी बेल्फ बे ऑफ बंगाल, ठीक है, बे ऑफ बंगाल। गल्फ और बे ये दोनों ऑलमोस्ट सेम है, वाटर बॉडीज होती हैं ये, और इसमें क्या है, इनकी ओपनिंग का थोड़ा सा फर्क है। जो आपकी गल्फ होती है उसकी ओपनिंग थोड़ी सी ब्रॉड है, और जो बे है उसकी ओपनिंग थोड़ी सी, तो थोड़ी सी शेप का इनमें फर्क होता है, बेसिकली ये दोनों सेम है, ठीक है। इसी तरह अगर हम आ जाएं इधर स्ट्रेट, और दूसरा आपका होता है जिसको हम क्या कहते हैं, स्ट्रेट आबना कहते हैं जिसको, और स्ट्रेट के बाद दूसरा होता है आपका इस्तमस, ठीक हो गया। स्ट्रेट और इस्तमस, इन दोनों में फर्क ज्यादा है। स्ट्रेट आपकी वाटर बॉडी होती है और इस्तमस आपकी जो है लैंड बॉडी होती है, ठीक है। स्ट्रेट जो है आपकी आबना जो है ये एक वाटर बॉडी होती है, नैरो स्ट्रिप होती है, नैरो स्ट्रिप होती है, और ये क्या कर रही होती है, दो लार्जर वाटर बॉडीज को कनेक्ट कर रही होती है। मतलब एक छोटी सी पानी की स्ट्रिप होगी जो बड़े दो समंदरों को कनेक्ट कर रही होगी, दो बड़ी वाटर बॉडीज को कनेक्ट कर रही होगी, ठीक है। लेकिन जो इस्थमस है वो लैंड बॉडी होती है, एक छोटी सी बारीक सी स्ट्रिप होगी लैंड बॉडी की जो कि अपने से बड़ी जो लैंड दो बॉडीज हैं उनको कनेक्ट कर रही होगी, दोनों ऑपोजिट हैं। स्ट्रेट क्या है, वाटर बॉडी है, और इस्थमस जो है वो लैंड बॉडी है। मैंने थोड़ा सा बता दिया, कुछ खुद भी देख लेना इनकी तस्वीरें। जैसे स्ट्रेट पनामा इस्थमस है आपका, ठीक है, पनामा इस्थमस है, दो कॉन्टिनेंट्स को कनेक्ट कर रहा होता है आपस में। तो इस तरह और भी आपकी जो आप बना है ये तो बहुत ज्यादा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है, स्ट्रेट ऑफ मलाका है, ठीक है। अभी नीचे मेरे ख्याल में एक, तो ये बहुत ज्यादा है, ये आप लोग इसको देखना। लार्जेस्ट बिल्कुल मलाका जो है वो बहुत बड़ी है, फिर बिजिएस्ट है आपकी हुरमुज बहुत ज्यादा बिजी होती है। तो ये इस तरह से इनके रिलेटेड चीजें जो हैं इनको कुछ देखना और चीजें समझ आ जाएंगी। 1956 की कॉन्स्टिट्यूशन, 1956 का पाकिस्तान का जो आइन था जिसके अंदर 230 आर्टिकल थे, इसको किसने एब्रोगेट किया था? 7 अक्टूबर 1958, 7 अक्टूबर 1958 को सिकंदर मिर्जा, डी ऑप्शन, लोग अयूब खान लगा देते हैं, सिकंदर मिर्जा सो दो सौ चौंतीस, हाँ टू थर्टी फोर आर्टिकल्स, ठीक, सॉरी सॉरी टू थर्टी फोर आर्टिकल। फिर उन्नीस सौ बासठ का जो आइन था उसमें ढाई सौ आर्टिकल, और अब जो उन्नीस सौ तिहत्तर का आइन है उसमें दो सौ अस्सी आर्टिकल। हाँ, दो सौ चौंतीस, ढाई सौ और दो सौ अस्सी। तो सिकंदर मिर्जा साहब ने डेट याद रख लेना, सात अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टी एट, सात अक्टूबर, सात अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टी एट को सिकंदर मिर्जा ने इसको एब्रोगेट किया था। Which cricket world cup jointly hosted by Pakistan and India? 1987, 1987, 1987। अच्छा, क्रिकेट वर्ल्ड कप जो है ना पहला खेला गया था, ये लिख लेना, क्रिकेट वर्ल्ड कप पहला खेला गया था 1975 के अंदर, ठीक है, हर चार साल बाद होता है। 1975 के अंदर जो खेला गया वर्ल्ड कप वो जीता वेस्ट इंडीज ने। दूसरा वर्ल्ड कप हुआ 1979 के अंदर, किसने जीता? फिर वेस्ट इंडीज ने जीत लिया। दूसरा हो गया 1979 में वेस्ट इंडीज। तीसरा हुआ 1983 में, वो जीता इंडिया ने। 1983 में जो हुआ वो किसने जीता? इंडिया ने। फिर आ गया जो यहां सवाल है 1987 का, ठीक है, 1987 का, 1987 का जो वर्ल्ड कप है वो पाकिस्तान और इंडिया ने ज्वाइंटली होस्ट किया था, वो किसने जीता? वो पहली दफा ऑस्ट्रेलिया ने जीता। और 1987 के बाद आपका फेमस वर्ल्ड कप खेला गया, जो कि हमने बहुत अरसे तक उसकी जो है वो आफ्टर शॉक्स बर्दाश्त किए। तो वो 1992 का वर्ल्ड कप था, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में खेला गया था, जो कि पाकिस्तान ने जीता, ठीक है, फाइनल में इंग्लैंड को हरा के इमरान खान साहब की क्यादत में। तो उन्नीस सौ बानवे का वर्ल्ड कप, ठीक हो गया। इसके होस्ट देख लेना यार, इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन देख लेना, मैंने वर्ल्ड कप विनर्स पता होने चाहिए, होस्ट देख लेना। 1992 का पता है, 1996 का मुझे याद है पाकिस्तान में होस्ट हुआ था और श्रीलंका ने जीता था। 1992 श्रीलंका पाकिस्तान ने जीता, न्यूजीलैंड और वेस्ट इंडीज, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में खेला गया। और 1996 का पाकिस्तान में खेला गया और श्रीलंका ने जीता। 1999 का वर्ल्ड कप जो है वो जो है वो किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने जीता। आगे 2003 का वर्ल्ड कप फिर ऑस्ट्रेलिया ने जीता। 2007 का वर्ल्ड कप फिर ऑस्ट्रेलिया ने जीता। तीन इकट्ठे लगातार वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया ने जीते, ठीक हो गया। नाइन 2007 तक ऑस्ट्रेलिया जीता, ठीक हो गया। 2007 के बाद 2011 आया, वर्ल्ड कप खेला गया इंडिया के अंदर, जीता भी किसने? इंडिया ने, ठीक हो गया। फाइनल में श्रीलंका को हराया था। 2011 के बाद आया 2015, चार साल बाद 2015 का वर्ल्ड कप खेला गया ऑस्ट्रेलिया में, तो जीता भी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में खेला गया और वो फिर ऑस्ट्रेलिया ने जीता, ठीक हो गया।
<laughs> ये आपको कैसे याद है? ये मुझे ऐसे याद है कि अगर आप क्रिकेट फैन हो पाकिस्तान में तो आपको ये चीजें याद रह जाती। अच्छा, 2015 का वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया। 2015 के बाद फिर आया 2019 का वर्ल्ड कप। 2019 का वर्ल्ड कप खेला गया इंग्लैंड एंड वेल्स के अंदर, इंग्लैंड के अंदर, और वो जीत लिया इंग्लैंड ने। ठीक हो गया। फिर 2023 आया, 2023 का वर्ल्ड कप खेला गया इंडिया के अंदर, और वो किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने जीता। तो ये सारे आप लोगों को इसी तरह याद होने चाहिए, कोई भी पूछा जा सकता है आप लोगों से। ठीक हो गया, तो इस तरह से याद रखना है। 2027 का वर्ल्ड कप, 2027 का वर्ल्ड कप कहाँ खेला जाना है वैसे? फाइनल हुआ है कि नहीं हुआ अभी तक? 2000, अभी 2025 में तो चैंपियन ट्रॉफी है, 2026 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है। जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है 2026 का, वो मेरे ख्याल में इंडिया और श्रीलंका में खेला जाएगा। अच्छा, 2027 के अंदर अब साउथ अफ्रीका में खेला जाएगा। चलो इंशाल्लाह वो पाकिस्तान जीतेगा। ठीक हो गया। हाँ दो, हाँ दो हजार टी ट्वेंटी दो हजार छब्बीस का तो इंडिया में खेला जाएगा, और दो हजार नमीबिया में भी है, जिम्बाब्वे, चलो इसको देख लेंगे एक बार। साउथ अफ्रीका हो सकता है वो इकट्ठे अफ्रीका के अंदर खेला जाना हो ना, तो उसमें जिम्बाब्वे भी होस्ट होगा, नमीबिया भी होगा, साउथ अफ्रीका भी होगा, कंबाइन होगा। ठीक हो गया, मुझे समझ आ गई। वो पाकिस्तान ही जीतेगा, पाकिस्तान जीतेगा। उसके बाद जो है फिर हम बाबर आजम को कब पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बना, नहीं नहीं चैंपियन ट्रॉफी जीतेगा तो हम बाबर आजम को चीफ मिनिस्टर बना देंगे बलोचिस्तान का। अच्छा जी, the gulf of Bothnia, gulf का भी मैंने आपको बताया सबसे बड़ी गल्फ क्या है, गल्फ ऑफ मैक्सिको। तो ये जो गल्फ ऑफ बोथनिया है ये किसके दरमियान है? स्वीडन और फिनलैंड के दरमियान। स्वीडन और फिनलैंड आजकल वैसे न्यूज में है, नेटो को ज्वाइन किया इन्होंने, तो उस हवाले से ये सवाल दोबारा भी रिपीट हो सकता है। तो स्वीडन और फिन, फिनलैंड जो है उसके दर, उसके दरमियान है। अच्छा जी, ये लास्ट एक एमसीक्यूज हम कर लें, उसके बाद मैं मीटिंग एंड करूंगा। आप लोगों ने दोबारा इसी लिंक से ज्वाइन करना है, फिर हमारे तीस एमसीक्यूज रह गए हैं, हम उसको कर लेंगे। ठीक हो गया। द साइबर हरासमेंट हेल्पलाइन खवातीन के लिए थी ये साइबर हरासमेंट हेल्पलाइन, तो ये यकम दिसंबर 2016 को जो है इसको लॉन्च किया गया था, तो सी ऑप्शन। अच्छा, यहाँ दो चीजें याद रख लो, मैंने अभी एक चाइल्ड के हवाले से भी वर्चुअल स्टेशन बना है, तो वो मैं आप लोगों को जुलाई के Current Affairs में करवाऊंगा। अभी मेरे ख्याल में ये अभी जुलाई के अंदर बना है। एक और आप लोगों ने याद रख लेना है, 22 अप्रैल 2024 में पाकिस्तान के अंदर पहला वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन जो है मरियम नवाज शरीफ ने लॉन्च किया था। पाकिस्तान में पाकिस्तान में पाकिस्तान में पहला virtual women police station, date याद रख लो, ये आप लोगों को डिफरेंट पॉइंट्स पे ये सवाल पूछा जाएगा आने वाले वक्तों के अंदर। याद रख लो 22 अप्रैल 2024, जैसे मर्जी याद रखो, ये सवाल नहीं भूलना चाहिए। 22 अप्रैल 2024 को मरियम नवाज शरीफ साहब साहिबा ने वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का इफ्तिताह किया। उसका क्या मकसद था? वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन, कोई भी खातून वन फाइव पे जब कॉल करती है तो उसकी call automatically virtual women police station चली जाती है, उस औरत को थाने नहीं जाना पड़ता, पुलिस उसके पास खुद आएगी, वो वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन वाले उस औरत को कॉल करेंगे, थाने वाले को कॉल करेंगे कि आप उस औरत के पास जाएं। अगर वो औरत को कॉल जाएगी, वो औरत से पूछेंगे आपको पुलिस ने कॉन्टेक्ट किया है कि नहीं किया, तो फिर अगर वो कहेगी मुझसे किया है तो उसका केस क्लोज हो जाएगा, अगर उसका मामला हल हो गया। अगर वो लड़की कॉल पे कहेगी कि मेरा मामला हल नहीं हुआ तो उसका केस पेंडिंग रहेगा, उस केस को दोबारा उस जिले में भेजा जाएगा, और इस तरह से वो वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन जो है वो एक्ट करता है। ये ऑल ओवर पंजाब बना है। ये first virtual women police station तो लाहौर में बना था, लेकिन अब ये पूरे पाकिस्तान के पंजाब के अंदर, पूरा पाकिस्तान नहीं सॉरी, पूरे पंजाब, पूरे पंजाब के अंदर चालीस, फोर्टी वन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इकतालीस जिले हैं आपके, इकतालीस जिलों के अंदर जो है ये वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन जो है वो वर्किंग कर रहा है। हर जिले में कहीं भी कोई भी वन फाइव की कॉल अगर औरत करती है तो उसकी कॉल जो है, इसका मकसद क्या है वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का मकसद ये है कि कोई भी खातून को जो है अब जो धक्के खाने पड़ते थे अगर थाने में जाके, उसको थाने ना जाना पड़े। उसकी कॉल का, उसका जो मकसद है कि उसके पास पुलिस आए, वो पुलिस के पास ना जाए। ठीक हो गया, ये इसका मकसद था। तो ये आपने 22 अप्रैल याद रख लेनी है, बाईस अप्रैल 2024 वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन। ठीक हो गया। एक 75 से हम स्टार्ट करेंगे, एक मैं और कर दूं। सॉफ्ट पावर क्या होती है? जोसेफ नाए साहब थे, जोसेफ नाए साहब, उन्होंने ये सॉफ्ट पावर का कंसेप्ट दिया था, सी ऑप्शन। ठीक है, किसी भी मुल्क के साथ, किसी भी मुल्क, किसी को अपनी बात पे एग्री कर लेना without the use of force, force किए बगैर किसी के साथ अपने बातों के जरिए किसी और मकसद से सॉफ्ट पावर का किसी और मुल्क को या किसी और बंदे को कन्विंस कर लेना है फोर्स का यूज किए बगैर, इसको सॉफ्ट पावर कहते हैं। और जोसेफ नाई साहब थे, उन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया था सबसे पहले, जोसेफ साहब ने। ठीक हो गया, तो ये सॉफ्ट पावर थे। ओके हो गया। अब हमने 75 से अगेन स्टार्ट करना है। अभी एक मिनट के अंदर अंदर मैं ये मीटिंग एंड कर रहा हूं, आपने ग्रुप में वापस जाना है, इसी लिंक से अगेन ज्वाइन करके वापस आ जाना है। एक सेकंड के अंदर ये 60 लोग और 60 के 60 मुझे यहाँ वापस चाहिए। ठीक है, एक सेकंड में जाओ और एक सेकंड में वापस आओ। नेक्स्ट उसमें मिलते हैं, अल्लाह हाफिज। अच्छा जी, हमने 74 तक ये एमसीक्यूज देख लिए थे, तो सॉफ्ट पा, पावर जो है वो हमने देख ली थी। हमारे पास जोसेफ साहब जो हैं, जोसेफ साहब जो हैं वो क्या थे, उनको हमने देख लिया था।
अच्छा जी। President of President of Pakistan is elected by National Assembly, Senate, Provincial Assembly, all of these. सारे जो है ये मिल के जो है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान क्या इसको क्या करती हैं जी, इलेक्ट करती हैं। तो डी ऑप्शन, ठीक है, डी ऑप्शन इसकी हमारे पास करेक्ट हो जाएगी। नॉर्मल ब्लड प्रेशर जो है एक सौ बीस बटा अस्सी होता है। मोस्टली आप लोगों ने करवाया भी होगा, इधर उधर देखा भी होगा। तो एक सौ बीस बस बटा इससे कम हो तो हम कहते हैं जी, डॉक्टर साहब कहते हैं ब्लड प्रेशर लो है जी, अंडा खिलाओ इसे, ठीक है। और ब्लड प्रेशर हाई हो जाए तो वो एक सौ बीस बटा अस्सी से ऊपर हो, वो हमारे पास क्या होता है, हाई होता है blood pressure. The main role in drama Waris, drama Waris था, उसमें जो मेन रोल लीड एक्टर था वो आबिद अली था जी। अब ये ऑप्शन, अब ये इस तरह के सवाल वंस एक दफ़ा कहीं आते हैं, बार बार रिपीट नहीं होते, और ये कभी आ भी जाएँ। अब ये ना हो कि अब बंदा ये भी नहीं कर सकता कि हर जो पुराने ड्रामे हैं उनके लीड रोल याद करे। अब इस तरह के दो तीन चार पाँच सवाल आते हैं, बिल्कुल न्यू होते हैं। और जैसे अब लता मंगेशकर का जो एक दफ़ा उस्ताद है उसका नाम पूछ लिया था, तो अब हम ये तो नहीं कि हम राहत फ़तेह अली खान, नुसरत फ़तेह अली खान जितने इतने बड़े सिंगर हैं उन सब के उस्तादों के नाम जो हैं वो याद करना शुरू कर दें। तो इन इस तरह के सवाल जो है बस आ गए, ठीक है, इग्नोर कर दो, कोई इशू नहीं है। दो तीन चार सवाल जो है वो PPSC में इस तरह के आते हैं, उनको इग्नोर किया जा सकता है, कोई इशू नहीं। महबूब अली नहीं, महबूब अली नहीं है, आबिद अली है, Abid Ali. The boiling point of water depends upon atmospheric pressure. यार ड्रामा वारिस की कास्ट आबिद अली है यार, दिलावर उसका करेक्टर जो है, दिलावर करेक्टर है उसका। महबूब अली तो उसमें कोई बंदा ही नहीं है उसमें। सफीर मुफ्त में जो है ना, मुफ्त में मुझे जो है ना वो इधर उधर भटकाते हो। दिलावर है जो मेन करेक्टर है उसका उसका नाम है आबिद अली। उसके बाद उसमें अमानुल्लाह है, ताहिरा है, शुजात हाशमी है, समीना अहमद है, आगा सिकंदर है, फिरदौस जमाल भी है उसमें। लेकिन उसमें जो मेन वो दिलावर का करेक्टर है वो आबिद अली ने किया हुआ। महबूब अली है ही नहीं करेक्टर, महबूब आलम लिखा हुआ है यहाँ। ठीक है, अगेन देख लो उसको। Animals which are no longer present on earth, ठीक हो गया, वो कौन है? Extinct animals. एक्सटिंक्ट एनिमल की कोई मुझे मिसाल दे सकता है, कोई ऐसा जानवर जो कि एक्सटिंक्ट हो गया हो, जो अब नजर ना आता हो?
डायनासोर, ठीक है, सबको पता है डायनासोर्स। अच्छा जी, जालियांवाला बाग मैसाकर, जालियांवाला बाग मैसाकर क्यों हुआ था? कल मैंने आपको एक रिफॉर्म्स बताए थे, मोंटेग चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स 1919। उसमें एक इंसान ने कहा था कि सर उसके, उसको रॉलेट एक्ट भी कहते हैं, है ना? वो रॉलेट एक्ट वाला एक महा इंसान ने हमें रॉलेट एक्ट का बताया था। हाँ बिल्कुल, अब हाँ, अब, अब हाथ जोड़ोगे। जब मेरा पढ़ाया हुआ बात जो है उसको गलत मुझे बताओगे तो मैं फिर इसी तरह ही कहूँगा। तो रॉलेट एक्ट आया था, ठीक है, क्या आया था? रॉलेट जो है, रॉलेट एक्ट आया था मार्च 1919 के अंदर, ठीक है। रॉलेट एक्ट में ये आया था, रॉलेट एक्ट में उन्होंने कहा था कि बगैर किसी के आप किसी को भी बगैर किसी जुर्म के, जो आपको लगता है ना कि ये बंदा अच्छा नहीं लग रहा है, इसको उठा के आप जेल में डाल सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो उसको ये रॉलेट एक्ट वही है जिसको काला कानून भी गांधी साहब ने कहा था, गांधी साहब ने ये सवाल पूछा जाता है। तो उसके लिए एहतजाज हो रहा था अमृतसर के अंदर, ठीक हो गया। तो इसको अमृतसर मसाकार भी कहते हैं, अमृतसर मसाकार। तो यहाँ तेरह अप्रैल 1919 को, तेरह अप्रैल 1919 को ये जालियांवाला बाग हुआ था, जिसमें जनरल डायर साहब थे, जिन्होंने मुजाहिरीन के ऊपर फायरिंग की थी, डायरेक्ट फायरिंग की थी और उनको, उनका कत्लेआम किया था, इसलिए इसको जालियांवाला बाग जो है मसाकार कहते हैं, या अमृतसर, अमृतसर के मुकाम पे ये हुआ था। और किसके खिलाफ एहतजाज कर रहे थे जब ये गोलियां चली? तो रॉलेट एक्ट जो मैंने कल आपको बताया था, रॉलेट एक्ट, ठीक है, रॉलेट एक्ट आया था कि जिस मर्जी बंदे को जैसे दिल करे उठा लो, कोई मसला नहीं है, अरेस्ट विदाउट वारंट, हाँ जैसे मर्जी उठा लो। Battle in which Holy Prophet peace be upon him participated is is known as ghazwa, ठीक है, गजवा। गजवे के ना थोड़ा सा दो तरह से आता है, अगर इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू जो डिफरेंट स्कॉलर्स और को सुने, वो कहते हैं कि गजवा जिसमें आप सल्लम ने शिरकत की हो या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जितनी जंगें हुई उनको हम गजवा कहते हैं। लेकिन फिर बहुत सारी जंगें ऐसी हैं जिसमें आप सल्लम नहीं गए थे, जैसे जंग मोता है, उसको भी हम गजवा मोता कहते हैं। तो लेकिन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप यही याद रखो कि आप सल्लम ने जिसमें शिरकत की वो गजवा होता है। तो गजवा जो है टोटल सताईस गजवात हैं, बिल्कुल ठीक है, सताईस गजवात हैं और फिफ्टी सिक्स सरिया। सरिया हमारे पास क्या है? वो जंगें जिनमें आप सल्लम ने बजाते खुद शिरकत नहीं की, किसी और को कमांडर बना के भेजा, जैसे जंग मोता की मैं आपको बता रहा था, जंग मोता के अंदर हजरत जैद बिन हारिस को भेजा था कमांडर बना के। इसी तरह पहला सरिया जो आप सल्लम ने रवाना किया था पहली हिजरी के अंदर, सैफुल बहर, ठीक है, सरिया सैफुल बहर, उसमें हजरत अबू सुफियान, अबू सुफियान कह रहा हूँ, हजरत हमजा को जो है वो भेजा था। तो इसी तरह सताईस गजवात हैं, ये आपसे सवाल पूछा जाता है टोटल गजवात, और कुरान के अंदर कितने गजवात का जिक्र है तो वो है बारह। कुरान करीम के अंदर कितने गजवात का जिक्र है वो है बारह, और ओवरऑल गजवे कितने हैं वो सताईस, छब्बीस भी आते हैं कहीं, लेकिन आपने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सताईस ही याद रखना है।
How many मसारिफ ऑफ ज़कात are mentioned in Holy Quran? तो आठ मसारिफ, ठीक है। इन्नमा सदक़ातु लिल फुक़राई वल मसाकीन वल आमिलीना अलैहा वल मुअल्लफ़ति कुलूबुहुम व फ़िर रिकाब वल गारिमीना व फ़ी सबीलिल्लाह वब्न सबील, आठ हो जाते हैं। सूरह तौबा के अंदर है, ठीक है, सूरह तौबा के अंदर, सूरह तौबा के अंदर मसारिफ ज़कात बताए गए हैं। और ये सूरह तौबा वही सूरत है जो कि वाहिद कुरान करीम की सूरत है जो कि बिस्मिल्लाह के बगैर, ठीक है, विदाउट बिस्मिल्लाह जो है वो आपकी सूरा कौन सी है? सूरह तौबा। तो ये इसकी आठ मसारिफ ज़कात है। What does तरावी मीन? तरावी मीन का क्या मतलब है? टू रेस्ट, ठीक है, तरावी का लफ्जी मानी क्या है? To rest, C option, rest करना, रेस्ट करना, सी ऑप्शन। अच्छा जी, विच सूरा आर कॉल्ड मुअज़्ज़तैन? सूरह नास और सूरह फलक, कुरान करीम की आखिरी दो जो सूरा हैं, सूरह ना, कुरान करीम की टोटल कितनी सूरह है? हाँ जी मैं हाफिज, अल्हम्दुलिल्लाह, एक सौ चौदह सूरतें हैं, ठीक है। तो कुरान करीम की जो एक सौ तेरहवीं सूरत और एक सौ चौदहवीं सूरत है, ठीक हो गया, तो सूरह फलक और सूरह नास इनको मुअज़्ज़तैन जो है कहते हैं, ठीक है, प्रोटेक्टर सूरतें, दा इनको प्रोटेक्टर। तो ये दो सूरतें हैं, सूरह फलक और सूरह नास, बिल्कुल। छियासी मक्की हैं और अट्ठाईस मदनी सूरतें हैं, शाबाश, ठीक है। अब ये देखें, ये चीजें होती हैं, इसलिए मैं आप लोगों को कहता हूं कि आप लोग, अब मैंने ये नहीं बताया लेकिन आपको पता, आपने बताया इस, इसमें से अभी आप लोग यहाँ चालीस से ज्यादा स्टूडेंट्स हो तो चार को पता होगा, पांच को पता होगा, बीस को पता होगा, पच्चीस को पता होगा, समझो पैंतालीस को पता है, एक को नहीं पता होगा तो वो लिख लेगा, उसको पता लग जाएगा अच्छा एटी सिक्स जो है वो मक्की सूरतें हैं, अट्ठाईस मदनी सूरतें हैं। उसके शायद जहन में ना हो कि टोटल सूरतें एक सौ चौदह हैं, उस, उसको एक सौ चौदह सूरतें भी पता लग जाएंगी। तो ये डिस्कशन का फायदा हो जाता है, ठीक हो गया। हाँ वो सूरह फातिहा वो दोनों में आते हैं, कुछ और भी वो हैं कि वो दोनों सूरह इवन जो एक और है आपकी सूरत, एक और भी है सूरह फातिहा भी है, ये भी मक्का और मदीना दोनों दोनों में वो उसमें आती है। वो कुछ के अंदर कंटेंशन वो आती हैं, वो उसमें हमें इतनी जाने की जरूरत नहीं है। कोई बहुत कम ऐसा सवाल पूछा जाता है कि कौन सी सूरत मक्की है कौन सी मदनी है, ये हमें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, वैसे बस आपको पता होना चाहिए। Time taken for sunlight to reach the earth, आठ मिनट और बीस सेकंड। और जो चांद की रोशनी है वो ज़मीन तक पहुंचने में कितना टाइम लगाती है? जो चांद की रोशनी है, चांद की रोशनी है पाँच सौ सेकंड। ताहिर ड्यूटी सख्त चल रही है क्या? वन पॉइंट थ्री सेकंड, शाबाश, ठीक हो गया, वन पॉइंट थ्री सेकंड।
सन के वो कर लो, सन के बनते होंगे 499 सेकंड, आठ मिनट और 20 सेकंड को अगर आप करते हो तो वो सन के बनते होंगे। 1.26 नहीं 1.3 करो, जो PPSC पूछता है, क्योंकि हमें हम एग्जैक्ट याद कर ले, PPSC 1.3 पूछ लेता है, तो हमें 1.26 याद करने की जरूरत है ही नहीं। सतपारा लेक गिलगित बल्तिस्तान के अंदर है, जिस स्कर्दू के अंदर सतपारा लेक। गिलगित बल्तिस्तान की सबसे बड़ी जो लेक है वो है आपकी हुंजा लेक। सबसे बड़ी जो लेक है उसका क्या नाम है? हुंजा लेक। और दूसरी जो है सबसे बड़ी गिलगित बल्तिस्तान की लेक, उसका क्या नाम है? सतपारा लेक। उसका क्या नाम है? सतपारा लेक। ठीक हो गया, हाँ देखा वही ना। उसके बाद पाकिस्तान की सबसे बड़ी झील का क्या नाम है? मैन मेड की बात नहीं कर रहा, आर्टिफिशियल की बात नहीं कर रहा, नेचुरल की बात कर रहा हूं। मंछर झील, शाबाश। मंछर झील कहाँ है? मंछर झील जामशोरो में, शाबाश। पाकिस्तान की सबसे बड़ी झील का क्या नाम है? मंछर झील। कहाँ है? जामशोरो में। और एक मैन मेड झील भी है कोई आर्टिफिशियल, PPSC इस तरह के सवाल भी पूछता है, है ना, वो कौन सी है? ठट्ठा में है, ठट्ठा में क्या नाम है उसका? कींझर झील, शाबाश। ठीक हो गया, ठट्ठा के अंदर है कींझर झील, वो है मैन मेड या आर्टिफिशियल। और जो आपकी क्या कहते हैं अभी ऊपर क्या पता, मंछर झील, झील जो है जामशोरो में, वो आपकी क्या है? सबसे बड़ी झील है पाकिस्तान की, कुदरती natural. Stinger missiles, Stingers missile Pakistan को मिले थे अफगानिस्तान वॉर के दौरान। अफगानिस्तान वॉर यूएसएसआर ने, रशिया ने, जो आज के दौर का रशिया है, इसने 1979 दिसंबर के अंदर, 1979 के दिसंबर के अंदर अफगानिस्तान पे हमला किया था और पाकिस्तान में उसने, हाँ वो एक हलेजी भी है बिल्कुल, उसने यूएस पाकिस्तान ने अमेरिका का साथ दिया था। तो अमेरिका ने ये स्टिंगर मिसाइल्स, अगर पूछ लिया जाए कि ये स्टिंगर्स मिसाइल पाकिस्तान को किसने दिए थे, तो अमेरिका ने दिए थे। ठीक है, अमेरिका, अमेरिका साहब ने हमें ये स्टिंगर मिसाइल्स जो है वो दिए थे। हज़रत खदीजा अलैहिस्सलाम जो है रजी अल्लाह अन्हा, उनके गुलाम का क्या नाम था? तो मेसरा, आप सल्लम के साथ तिजारत के लिए जो गए थे, तो बी ऑप्शन इसकी हमारे पास करेक्ट हो जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना का जिक्र कौन सी सूरा में है जी? सूरह अहज़ाब के अंदर। ठीक है, अगर पूछ लिया जाए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ख़त्म नबूवत का जिक्र है, मा काना मुहम्मदुन आबा अहदिम मिर रिजालिकुम, क्या आप सल्लम के अलावा, आप सल्लम कह दो आप सल्लम किसी मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं और अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हैं, ठीक है, मा काना मुहम्मदिन आबा अहदिन मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन, वो जो है ना वो खातमन नबिय्यीन मोहर है, नबियों की मोहर, वो वो जिक्र जो खातमुन नबिय्यीन वाला है जो पूछा जाता है वो भी सूरह अहज़ाब के अंदर है। ठीक है, सूरह अहज़ाब, सूरह अहज़ाब के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना का जिक्र भी है, और उसके बाद क्या है सूरह अहज़ाब के अंदर खातमुन नबिय्यीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी और रसूल हैं, उसका जिक्र भी कहाँ है, जो क्या कहते हैं वो भी सूरह अहज़ाब के अंदर है। सूरह अहज़ाब के अंदर एक और जिक्र भी है, ज़ैद बिन हारिस, शाबाश, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मुंह बोले बेटे थे हज़रत ज़ैद बिन हारिस, वाहिद सहाबी हैं जिनका कुरान करीम के अंदर जिक्र आया है। ठीक हो गया, ठीक है, अब भी शाबाश, जिसके अंदर जिसके अंदर क्या कहते हैं हज़रत ज़ैद बिन हारिस जो वाहिद सहाबी हैं जिनका कुरान करीम में जिक्र आया है, वो किस में आया है? सूरह अहज़ाब के अंदर आया है। बिल्कुल। और पर्दे के जो अहकाम हैं, पर्दे के अहकाम भी सूरह अहज़ाब के अंदर आए हैं। और अहज़ाब का लफ्जी मतलब क्या है ये बताओ मुझे, अहज़ाब का लफ्जी मतलब क्या है? अहज़ाब का मतलब है अलायंस, ग्रुप, लश्कर। ठीक है, गज़वा अहज़ाब हुई थी, गज़वा खंदक जिसको कहते हैं, पाँच हिजरी में, उसमें लश्कर इकट्ठे होकर मदीना की हिफाजत की गई थी, ग्रुप्स इकट्ठे हुए थे, तो उस लिए उस टाइम ये सूरह अहज़ाब, ठीक हो गया, लश्कर। तो ये सारी चीजें याद रखें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने हज अदा किए जी? एक हज, एक हज और चार उम्रे। अच्छा, यहाँ एक चीज याद रख लो, अभी मैंने ज़कात के मसारिफ का बताया था आप लोगों को। मसारिफ ज़कात में किसी ने ये नहीं कहा कि ना पूछा कि सर ज़कात कब फर्ज की गई थी। ज़कात दो हिजरी में फर्ज हुई थी, ज़कात दो हिजरी में फर्ज हुई थी, लेकिन नाफिज कब हुई? मुहर्रम नौ हिजरी के अंदर। दो चीजें याद रखनी है, ज़कात फर्ज कब हुई, इंप्लीमेंट कब हुई? इंप्लीमेंट हुई नौ हिजरी में, फर्ज हुई दो हिजरी में। और हज जो है, हज कब फर्ज हुआ? नौ हिजरी में। हज कब फर्ज हुआ? नौ हिजरी में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम ने हज कब किया? दस हिजरी में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने हज किए? एक हज किया। ठीक हो गया, मैं वो भी बताता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज कितने किए? एक हज किया। कौन सी हिजरी में किया? दस हिजरी में किया। हज फर्ज कब हुआ? नौ हिजरी को हुआ। पहला हज करने के लिए मुसलमानों का काफिला कब गया? नौ हिजरी को गया। किसकी क्यादत में गया? हजरत अबू बकर सिद्दीक की क्यादत में हज करने के लिए मुसलमान गए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज कब किया? दस हिजरी में पहला हज किया। और ठीक हो गया, ज़कात के मुतल्लिक जंग करने का हुक्म किसने दिया था? हज़रत अबू बकर सिद्दीक। मुनकरीन ज़कात, मुनकरीन नौ दस हिजरी में ज़कात फ़र्ज हुई तो उसके बाद आप सल्लम की, आप सल्लम जब दुनिया से पर्दा फरमा गए तो उसके बाद जब खलीफा अव्वल हुए हज़रत अबू बकर सिद्दीक, तो उनके दौर में ज़कात देने से इनकार कर दिया। तो मुनकरीन ज़कात के खिलाफ जो है उस हज़रत अबू बकर सिद्दीक के दौर में जंगें लड़ी गई, उनको कहते हैं रिदा वॉर्स। ठीक है, रिदा वॉर्स पूछा जाता है रिदा वॉर्स किसके दौर में लड़ी गई थी, तो उसके अंदर जो जंग यमामा आपकी लड़ी गई थी, जंग यमामा, तो रिदा वॉर्स में कौन कौन सी जंगें थी? मुनकरीन ज़कात के खिलाफ जंगें थी, उसमें जो झूठे नबी थे उनके खिलाफ जंगें थी। इन जंगों को क्या कहा जाता है? रिदा वॉर्स। ठीक हो गया, रिदा वॉर्स। ठीक हो गया, तो ये आपने याद रखना है। उनके ईयर नहीं पता सफीर, ईयर नहीं पता। ए, क्या कहते हैं, छह हिजरी में तो हमें पता है सुलह हुदैबिया हुई है। ठीक है, छह हिजरी में सुलह हुदैबिया हुई है, छह हिजरी में मुसलमान हज करने नहीं गए, ठीक है, उम्रे के लिए भी नहीं गए, सात हिजरी में भी नहीं गए, आठ हिजरी में मक्का फतह हुआ है, तो आठ हिजरी हो सकता है, नौ हिजरी हो सकता है, और ये आगे ये क्योंकि फतह मक्का के बाद ही आप सल्लम का उम्रा हो सकता है। रिदा का मतलब है, मेरे जहन से स्किप हुआ हुआ है, रिदा का मतलब है, मैंने इसका बताया हुआ था, मुझे भूला हुआ है, रिदा वॉर्स मेरे जहन से स्किप है। अगर किसी पुराने स्टूडेंट्स को यह पता हो ना, या मैं बाद में बताऊंगा, मेरे जहन से स्किप हुआ हुआ है। रिदा वॉर्स आई थिंक ये हैं उनके अब एग्जैक्ट मेरे जहन से निकला हुआ है रिदा वॉर्स, देखना पड़ेगा मुझे, एक सेकंड अब देख लूं मैं इसको। रिदा वॉर्स, इनका कोई एग्जैक्ट मतलब वो नहीं है, ये बस उनका नाम है डिफरेंट डिफरेंट कंपेन्स का, सीरीज थी। नहीं वो English वाला वो नहीं है, बस इसका वो बेसिक मकसद पूछा जाता है। ये मकसद वही था कि जो मैंने आपको बताया कि जो ज़कात नहीं दे रहे थे, तो इनका कोई लिटरली उस रिदा का उस तरह से कोई मतलब नहीं है कि जो हम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू या उससे देखें। Urdu के मसा मसादिर बरसगीर किसकी ज़बान से मिलते हैं? पंजाबी, सी ऑप्शन। ठीक हो गया। सीरत नब सीरत नबवी किसने मुकम्मल की? अगर यहाँ होता सीरत नबवी किसने शुरू की तो अलामा शिबली नुमानी, मुकम्मल किसने की? सैयद सुलेमान नदवी। ठीक हो गया, सैयद सुलेमान नदवी। हाँ बिल्कुल ये चीज मैंने, सीरत नबवी शुरू किसने की? सैयद अलामा शिबली नुमानी ने, और ख़त्म किसने की? सैयद सुलेमान नदवी ने। अब उन्हें ढूंढ और चराग रुख ज़ेबा किस तर्ज की किताबें हैं? तो ये खाका निगारी की किताबें हैं ये इस तरह की ये जो किताबें हैं, ये ए ऑप्शन, ठीक है, खाका निगारी की जो है ये किताबें। तकाबली तनकीद की बुनियाद किसने रखी थी जी? इब्ने इंशा, ए ऑप्शन। तकाबली तनकीद, sorry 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 Ibn Insha नहीं, शिबली नुमानी। ठीक है, जो तनकीद की बात आएगी तो शिबली नुमानी, शिबली नुमानी ने, सी ऑप्शन।
जिंदना जिंदान नामा किसका शेरी मजमुआ है, ये आप लोगों को पता होगा, फैज़ अहमद फैज़। फैज़ अहमद फैज़ साहब जेल में रहे थे तो उन्होंने वहां से जिंदान नामा किताब लिखी थी, शेरी मजमुआ, ए ऑप्शन फैज़ अहमद फैज़। इन्हें लेनिन प्राइज भी मिला हुआ है फैज़ अहमद फैज़ को, पाकिस्तानी शायर हैं। रावलपिंडी साजिश केस के अंदर ये जेल भी गए थे फैज़ अहमद फैज़, तो बड़ा इनके ये फेमस पर्सनैलिटी हैं। यादों की बारात किसकी सवान हयात है? सवान हयात क्या होती है? बायोग्राफी को Urdu में कहते हैं सवान हयात, ठीक हो गया, सवान हयात। तो ये है अल्लाह भला करे आपकी जोश मलीहा आबादी की। सवान हयात किसे कहते हैं? बायोग्राफी को। तो जोश मलीहा आबादी की ये क्या है आपकी सवान हयात है, यादों की बारात। गुरेज किस सिनफ से ताल्लुक रखता है? तो कसीदा। गुरेज जो है ये आपकी किताब है, तो ये कसीदा से ताल्लुक, कसीदे हैं इसके, कसीदा है, सी ऑप्शन। गुरेज सनफ किस, इसकी क्या है? कसीदा। तहजीब, रिसाला तहजीबुल इखलाक सर सैयद अहमद खान 1871, ठीक है, करवाया हुआ है जब मैं आप लोगों को Indo Pak पढ़ाता हूँ उसमें मैंने ये बताया है। अठारह सौ इकहत्तर, एटीन सेवेंटी वन के अंदर रिसाला तहजीबुल इखलाक जारी हुआ था, सर सैयद अहमद खान ने जो है ये जारी किया था, सर सैयद अहमद खान उन्होंने, C option. Fort William College कब बना था? फोर्ट विलियम कॉलेज जो है आपका कलकत्ता के अंदर बना था। तीन सवाल इसके हवाले से पूछे जाते हैं। कब बना? 1800 के अंदर बना, बड़ा फेमस सवाल है, 1800 के अंदर, ठीक हो गया। किसने बनाया? लॉर्ड वेलेजले, ठीक है, उस टाइम पे जो गवर्नर जनरल थे उनका नाम था लॉर्ड वेलेजले, ठीक है, Wellesley, W E double L होगा या L E S L Y होगा, वेलेसले। लॉर्ड वेलेसले ने क्या कहते हैं ये फोर्ट विलियम कॉलेज बनाया 1800 के अंदर। कहाँ बना? कलकत्ते के अंदर, ठीक है, कलकत्ता के अंदर ये बना। और अल्लाह भला करे ये आपका, ये अगस्त नहीं, अगस्त नहीं जुलाई के अंदर, ठीक है, जुलाई 1800 के अंदर बना था, लेकिन इसकी फिर बाद में डेट करके मई कर दी गई, 4 मई। ये जुलाई में बना था लेकिन इसकी डेट को पीछे करके 4 मई कर दिया गया, 4 मई 1800 को ये बना था। इसकी वजह क्या थी? इसकी वजह ये थी, इसकी वजह ये थी, उन्होंने ये कहा था कि चार मई, चार मई 1799 को ना एक बैटल हुई थी, फोर्थ बैटल ऑफ मैसूर, जंगे पल, ठीक है, fourth battle of Anglo Mysore war हम उसे कहते हैं, फोर्थ बैटल ऑफ मैसूर। तो उसमें 4 मई 1799 को क्या हुआ था? 4 मई 1799 को टीपू सुल्तान, टीपू सुल्तान को, को उसमें शिकस्त हुई और उसकी, उसकी डेथ, उसको कत्ल कर दिया गया, शहीद कर दिया गया, ठीक हो गया। तो उसकी वजह से, उसकी वजह से इन्होंने अंग्रेजों ने टीपू सुल्तान के, हमने टीपू सुल्तान को जब 4 मई को हराया था तो उसकी याद में हम इसको बैक डेट में 4 मई को हम इसका फाउंडेड डेट इसकी रखेंगे कि 4 मई 1800 को हमने ये बनाया था। और टीपू सुल्तान की डेट ऑफ डेथ आपने याद रखनी है, उसका टाइगर शेर बंगाल उसे, शेर क्या कहते हैं, शेर मैसूर उसे कहते हैं, हैदर टीपू सुल्तान को, ठीक है, टीपू सुल्तान को। तो उसकी डेट, डेट ऑफ डेथ पूछी जाती है चार मई, चार मई 1799 को। और टीपू सुल्तान का असल नाम आप लोगों को पता होगा, एक्चुअल नेम फतेह अली था, शाबाश, ठीक हो गया।
फतेह अली था, शाबाश, ठीक हो गया, फतेह अली इसका नाम था। Urdu मैं ये रिकमेंड करूंगा कि जो Past Papers के हैं, Past Papers में जितने हैं ना पिछले चार पांच सालों, उनके जो दस दस एमसीक्यूज हैं वो सारे करो। आप डेली के डेली एक घंटा भी उनको तीन चार पेपर भी डेली के करोगे ना तो इंशाल्लाह महीने दो महीने में आपकी Urdu बेहतरीन हो जाएगी। बाकी जो ग्रामर की चीजें हैं वो आप नौवीं दसवीं की कोई भी ग्रामर से कर सकते हैं। वो मैंने यूट्यूब पे, मेरे यूट्यूब पे भी लेक्चर अपलोड है, तो आप वहां से भी जाके वो ग्रामर की चीज़ों को जो है वो देख सकते हो। फतेह अली इसका नाम था। लास्ट सवाल, अच्छा जी, सज्जाद बाकिर रज़वी, मगरिब के तनकीदी असूल किसकी किताब है जी? सज्जाद बाकिर रज़वी, सी ऑप्शन इसकी हमारे पास करेक्ट हो जाएगी। ओके हो गया जी। सो एमसीक्यूज हमारे पूरे हो गए इसके। आज तो किसी को कोई मसला, आज तो खुश हो गया, आज तो पूरे सवा घंटे की क्लास हुई है हमारी, ठीक है। तो बाकी इंशाल्लाह अब हम Urdu लेक्चर्स का लिंक चले मैं कर दूंगा। बाकी आप, आप में से बहुत सारे न्यू हैं, आप में से बहुत ज़्यादा न्यू हैं, तो मैं चैनल का लिंक मैंने उस दिन भी भेजा था, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और मैं जो Urdu का लिंक है मैं अभी ग्रुप में भेज देता हूँ, ठीक है। जो चैनल जो न्यू है वो चैनल को भी देख लो, और उसमें मेरे ख्याल में मैं देख रहा था कल परसों डेढ़ सौ वीडियोज़ हैं चैनल के ऊपर, उसको देखा करो। नाइन्टी फोर कहाँ गया, कहाँ गया नाइन्टी फोर? शिबली नुमानी, शिबली नुमानी, ठीक हो गया। आइकॉन पे भी कर देना यार, शेयर भी कर देना, कमेंट भी कर देना, जो दिल करे कर देना, ठीक हो गया। चलो जी इंशाल्लाह परसों मुलाकात होगी। अगर परसों ना हुआ लेक्चर तो भी बताऊंगा, मे भी हो सकता है मे बी परसों आप लोगों का जुलाई Current Affairs का लेक्चर हो, ठीक है, मे बी कंफर्म नहीं है, अगर मैंने PDF बना ली तो लेक्चर होगा, तो अभी शेयर हो जाएगा आप लोगों के कहने से पहले, अभी ग्रुप में ये PDF शेयर हो जाएगी, ठीक है। इंशाल्लाह कल रेस्ट करो और इंशाल्लाह परसों नहीं तो फिर मंडे को जिस तरह होगा वो मैं बताऊंगा। अपना ख्याल रखो, दुआओं में याद रखो। अल्लाह हाफिज़, रब रब।